तो आज के हमारी इस online classes में हम्सक्राइब करने जा रहे हैं Advanced Excel Formula और आप लोगों से रिक्वेस्ट है अपने अपने माइट करें ताकि background का सोड़ना है और साथ में classes यूटूब पे live पे लिकास्ट हो रहा है तो recording आपको class के तुवंद बाद मेरे YouTube चैनल से मिल जाएगा लाइब classes करके टाइटल होगा तो आज हम बात करने जा रहे हैं Excel formula की यह formula की refresh classes है क्योंकि जैसे कि हमने आपकी Excel की जो बहुत सारे चीज़ के cover कर दी थी तो हम formula क्योंकि important part है एक बाद formula को मैं सुरूर से process speed में आपको प्रहा देता हूं ताकि आपके सारे formula रिफ्रेश हो जाएं फिर हम मंदे से VEVM micro programming के तरफ बढ़ेंगे तो अब इसमें हम बात करने जा रहे हैं formula में नुबार में हम सबसे पहले start करते हैं हम logical formula से तो logical formula में सबसे पहला बात आती है if इफ से पहले हम बात करते है logical operators की जिसकि logical operator होते हैं greater than less than greater than equal to less than equal to and not equal to this is the logical operator मतलब की excel में आप इनको जो है direct apply कर सकते हैं हमने बोला कि मुझे चेक करना है कि greater than 50 कौन है तो हम just यहां पे इसको select करेंगे greater than 50 डालेंगे और हमारा result यहां true and false में आ जाएगा तो यह true and false का record देता है कि जो अगर conditions fulfill कर रहा है वो true आएगा और false आएगा तो हम if का formula जो लगाते हैं if का formula होता है आप अगर लगाते हैं तो देखेंगे तो यहां पर logical test होता है value true and value false अगर value यहां पर true हुआ तो पहले बाले value को show करेगा तो यहां पर जस्ट चाहिए होता है true and false true and false चाहिए होता है और कुछ नहीं तो यह जो है if का part यह जो दिख रहे है आप यह जो आपका है यह आपका if का part नहीं है इंडिविजवल है if में हम combine करते हैं ताकि हम एक column बचाने के लिए हम इसमें direct डाल देते हैं कि अगर यह greater than 50 है तो यहां पर ओके otherwise pending so ho हम इसको यूज कर लेते हैं लेकिन इसका दिहान आप रखिएगा कि if ए इंडिविजवल है इसलिए इसको हम अलगर जगों पर यूज कर बाते हैं अब इसमें आगे बढ़ते हैं अब अगला option पर जानते हैं हम इसके कुछ example देखते हैं इसकी मान दीजिए कि मेरा यहां पर serial number है और यहां पर name है और भी बहुत सारे चीज़े हो सकती है मैं चाहता हूँ कि मेरा name जो है जब मैं type करता हूँ तो मुझे यहां serial number देना होता है मैंने request किया तो आप लोग जैसे कि आप अपने mic mute रेकेंगे आपके बाइग्राउंड से सोर आ रहा है का नारान तो यहां पर हम नाम डालते हैं सियर no借 नाम डालते हैं पिर यहां पर मादव हम Ohm डालते हैं तो यहां पर one को दीकर पर देखे हम, भी देखे है कर लोग का ट्याँम के इन्म साथ जाह हो हूँ तो यहां पर condition दिखने है अगली सेल की वैलू अगर ग्रेटर दैं 50 है तो बी-3 इस गेटर दैं 0 है जीनों आपने क्यों किया क्योंकि ब्लैंग सेल को एक्सल जीरो से मजता है तो बी-3 अगर जीरो से बरा है इसका मतला कि उसमें कुछ टाइप है ऐसा हो तो अपने उपर वाले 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 में प्लस वन कर दें अधरबाइज ब्लैंग कर दें और इसको आप नीचे के तरफ ड्रैग कर दीजिए अब यहां पर मैं डालूंगा पिनी रज तो अपने है तो इसको रोखने के लिए हमारे पास फॉर्मूला एक मैक्स फॉर्मूला की यूज कर देते हैं इफ के साहरे सेन कंडिशन होगा कि अगर ए ग्रेटर दैन जीरो है तो मैक्स और मैक्स के अंदर में जो हम डिजर्ट देंगे वो देंगे कि C1 से C1 और फिर यहां यहां धिक और करें हम इंपर सीवन प्लास वर्ण करते हैं है और यहां पर हम आए हिदि नीचे की तब ट्राइग किजे ओर ड्रैक करने से पहले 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 सिय उनको आप व्रीच कर देगा तो आप का ब्लांक से कोई फार्ट नहीं पढ़ेगा कुछी तरह से माली जी की बिला यहां पर start और end date डला हुआ है end date डला हुआ है यहां start में date डालू और end में date डालू यहां पर तो आप start date को लिंक कर दीजिए फिर नीचे दीजिए फॉर्मुला के फॉपर वाली वैलू में प्लास वान करने पर अगर अब ग्रेटर दैन हमारे end date से है तो यहां पर ब्लांग कर दें नहीं तो उपर वाली वैलू में प्लास वान कर दें अब नीचे हम डारेक्ट ड्राइग नहीं कर सकते को कि हमें इस एच्टू जो की fix rate है उसको हमको freeze करना परेगा नीचे के तराफ इसको हम ड्राइग करते हैं लेकिन इसमें error के चांसे हैं यहां पर देखिए आप आप error क्यों आया कि उपर वाली वैलू blank है और system blank को text समझता है मतलब कि जो आप formula से blank देते हैं इसको blank समझती है इसलिए text होता है blank को text समझती है तो text में किसी भी तरा की calculation नहीं कर सकते हैं इसलिए तो यहां इससे रुखने के लिए हमाँ तरीका क्या है हमारे पास फॉर्मूला होता है if error का if error का formula क्या करता है कि अगर cell blank है तो error देगी अगर सब्सक्राइब का error है तो उसके जवाब पर जो मैं चीदना चाहाँ दे सकते हैं या कि जो रिजल्ट है वो रिजल्ट जैसा है वैसा ही आएगा इसको नीचे के तरफ ड्रैग करता हूं तो देखिए अगर देट बढ़ाता हूं मैं यहां पर करता हूं माले जब एक बंद्रा कर दिया तो अपने आप बढ़ जाएगा डेट इस चीजे if से होती है लगिए आपके पास multiple condition हो तो जैसे कि इसी में अगर मालेजिए इसी में मालेजिए हमारा मालेजिए मेरे पास multiple condition हो तो क्या करेंगा तो multiple condition मतलब की मुझे greater than between 60 to 90 के बीच में आया हो तो वहां पर okay देना है आपको 60 to 90 के बीच में उसको okay देना है मतलब की greater than 60 और less than 90 तो यहां पर दो चीजे हैं एक तो हम यहां का formula दे सकते हैं कि and इसको select करेंगे और बलेंगे अकर greater than 50 है 60 है greater than equal to 60 है या भी यहां पर less than equal to 90 है तो and के अंदर में हम एक स्विदा condition देंगे कि if में हम एक ही condition दे सकते है but and में कई सारे condition दे सकते हैं इसा ही कैसा रे condition हमारा हो गया अब मैं इसको नीचे के दराफ ड्रैग करते है but true and false को convert करना है तो यहां पर आप if का formula लगा दीजिए अगर ऐसा है तो okay अब यहां पर equal true करने की जरूरत नहीं है क्योंकि if को true and false चाहिए होता है and का use भी true and false के लिए ही होता है तो इसी चीद को अगर आप if से करना चाहें तो आपको necessary if लगाना पड़े तो यहां पर okay आप otherwise pending है किस तरह से चीज़े हम कर सकते है अब यहां पर false आ रहा है क्योंकि हमने यहां pending false दिया है एक if को दिया है तो जितना if उतना false आपको देना पर जाते है अगर इसी तरह से में पास मल्टिपलो हमरी सुनना हूं सर वो एंड एक बार बता दूगे कि मेरे पास यहां पर एक नेम है और यहां पर मान लिजिए कि मेरे पास सब्जेक्ट है एक्जांपल में सब्सक्राइब को बताता हूं तो जिनको बता होगा हो बोल मत होएगा यहां पर मुझे रिजल्ट देना है और रिजल्ट में है कि हर सब्जेक्ट के अंदर अंदर गेटर दन 30 होना चाहिए तो यहां पर पास होना चाहिए तो यहां हम पंबला देंगे यहां पर अंदर गेटर दन 30 है और पर इसको सेलेक्ट किया गेटर दन 30 है कॉमा वापस इसको सेलेक्ट किया गेटर दन एक्वाल टू थार्टी है और फिर हम वापस इसको सेलेक्ट किया होना क्या एक्वाल टू थार्टी है सारा अगर फुल्फिल हुआ तो ट्रू देगा तो एंड के अंदर में आप एक से ज़दा कंडिशन लगा सकते हैं 256 कंडिशन तक अंड में आप लेकि जा सकते हैं अगर 256 कंडिशन में ट्रू हुआ तो यहां पर टू देगा अधरवाइज फॉल्स लेगा अब मुझे फॉल्स ट्रू एंड फॉल्स को कंवर्ट करना है पास और फेल में तो यहां पर होगा आपका इस और यहां पर कर दीजिए ट्रू हो तो यहां पर पास यहां पर रिजाल नीचे तक इंट्री हो जाएगा ओके का है कि यहां करा इसी ची़ को अगर नेक्ट कर अपम inherent इसंड़ करने का रिजन क्या है अभी कैंप कर आए- मंपर् beginnen कि अधे इसको भॉल आउर पाश पॉल्स की में मअने कर ने का अफ्रूट्षिप yn जिसकी सब्जेक्ट में अगर पास नमबर कम है तो पास नमबर देखे हम इसको पास कर सकते है। तो इस केसे में हमें if लगाना पड़े हैं. हम बोलेंगे कि if अगर if greater than equal to 30 है फिर यहां प्रिया दूसरा it इसको select किया अंब अब बोला कि yático it equals to 30 है फिर हमने इसको select किया और बोला ज़सा ? फिर comma इसको select किया फ़ी इफ लाना प्रहेगा नहीं यह अब इसको select किया ऊबला कि एफ बुरे greater than equal to कि ऐसा हुआ तो यहां पर पास आना चाहिए तो फेल के लिए मुझे यहां पर कई सारे कई सारे कई सारे हो सकता है तो मुझे हर एक कर देना पड़ा अब यहां मैं ग्रेशी को लगा काम नहीं कर रहा हूं मैं अभी और बताऊंगा अब को टो कि एंट का निस्ट जिसे अं अंड से किया इसी को यहां पर कर शूटि अधिया है यहां पर बात होती है अगर मुझे इसमें इसका सम करना है तोटल करना है यहां पर टोटल यहां पर टोटल मार्क्स देना है बट वही है कि अगर ए अगर ए गेटर देन थर्टी जिए पचीश से उपर है तो हम इसको पांच एड करके टोटल डालें तो यहां पर मुझे 5 अलग अलग इसको सेलेक्ट करना होगा ंहीं ! ऐसे भी होज़ता है कि हम यहां पर कि हमएं टोटल ही तो करना है तो हम इहां equal हम काउंट इप भी देसकते हैं हांपे कि काउंट इस countif में हमने इस पूरे को select किया countif से नहीं होगा इसके जगापे हम countif देशेक्ते हैं normally countif से लिका सकते हैं countif countif में हमने बोला पूरा range को select का लिया कोला कॉन is greater than equal to 30 है इस तरह से भी लगाया जा सकता है और यहां तीन है अब कंडिशन दे सकते हैं कि अगर काउंट इव का डिजल्ट काउंट इव का डिजल्ट इज एक्वल डू फोर है तो यहां के पास कि एक तभीय उज वात जो यापका यूज़ और ख़ो अइसा हो सकता है कि आपकर यहांपर फिप्टी नुमबर का था या और हंड्र नंबर का था तो उसकार निया की का बात करते हैं कि मुझा इसको टोटल करना है बट् पास नमबर की ग्रेसिंग देनी है तो इसमें हम पास नमबर देके इसको 30 करके पास कर रही है तो यहां पर कंडिशन लगा कि इस अगर एग ग्रेटर देन 30 है, greater than equal to 30 है तो जो है वो सुख कर दे अदर्वाइज एक और इफ चलेगे, इफ अगर इफ ग्रेटर देन इक्वल टू 25 है तो इस पे प्लस हो जाया, 30 माइनर एग तो जो नमबर है वो ही नमबर शोग करें यह हमारा एक कंडिशन हुआ अब इसको जो है प्लस करेंगे और इसी में हम करेंगे दूसरा कंडिशन की इफ हर सब्रेक लिए अलग लग करना पड़ेगा अगर एग ड्रेटर दैन इक्वल टू 30 है तो जो है वही शोग करेंगा नहीं फिर दूसरा कंडिशन से करेंगे क्या एग ड्रेटर दैन इक्वल अगर ट्विंटीफाइव है अगर ट्विंटीफाइव है तो तो इसको सेलेक्ट कर लेजिए इसमें प्लस करना अगर यह ब्लस सो 30 माइनस जो है सर ना कम है उत्माही देना हमें पास आफ में पांचंक नहीं देना है आप 5 अरह एक नंबर देंगें दो शक्राइब कामें दो देंगे फांच तक हम दे सकते हैं ऐसानी कम सब को पांच देते चलें इसी प्रसीजर को सब के साथ करना परेगा प्लस प्लस करें तो यहां देखे बहत्तर आ गिया अगर मैं इसको एक्स्प्लेइन करूंगा तो पता चलेगा किसनी क्या किया है इस इस बाता ही देदा दूरों का जोर देना था ना बाता हो अच्छब्श एक मेंट एक मेंट इसमें हमें यहां पर ब्राइकेट्स एक लोज नहीं किया इसलिए ऐसा हुआ है अब सही आएगा तो इसने क्या देखा कि इसने चेक किया कि बहत्तर है तो बहत्तर है तो सिर्फ उसने बहत्तर ही दे दिया दूसरा ही चेक हुआ कि छब्श है तो फॉल्स है तो इसने क्या कि चेक किया कि पचीश से ज़्यादा है तो इसलिए क्या किया कि 26 में जितना कम था उतना जोर कि उसको 30 दे दिया यहां पर आपके सामने 30 आ गया इस तरह से ग्रेशिन नमबर दे सकते हैं अब इसमें अगला टॉपिक आता है कि अगर मान लीजे मुझे अगर इसी में करना होते है यहां पर हमजे और हम step 2 का मुझे अगर नवीकें चैप शूभना कि मुझा है बला है कि निन का तॉप भ्र में हमने यहां पर करनी यहां पर हमारत पास टेक्स्ट का फॉर्मूला होता है तेक्स्स फॉर्म्मुले में हम यहां पर देते हैं यह फिर दूसरा होता है हमारे पास week number weekdate weekday डाल गलेंगे तो यह आपको पता रहां कि week का कौन साथ है weekday में अगर मैं यहां पर कॉमा तु करता हूं कि Monday से हमारे week स्टार्ट होता है तो इस फोर आ गया तो मंदे को 1, Tuesday को 2, Thursday को 3, Wednesday को 4 करके यह देता है तो दुर्म से एक कर सकते हैं तो अगर मैं Saturday and Sunday according चलता हूँ तो हमें यहाँ पे relation लेना पड़ेगा All और हमने इसको select किया और बोला कि अगर एक इसको select नहीं करूँगा मैं यहाँ पे text टेक्स्ट इसको select किया और बोला कि अगर एक करके एक को अगर एक सटर्टे है तो दोन में से कोई एक हो सकता है सटर्टे देना है या या फिर हमें संद्धे देना है दूसरा अब इसी को इसी टेक्स फॉर्मला को में कॉपी करके लिख देता हूं कि अगर यह संद्धे हुआ तो रिजल्ट यहां पे false आएगा नहीं तो true आएगा तो true and false को convert करना है आपको weekend and weekday में तो if formula इस्तमाल पर सिखने के if और यहां पे हम दे देते हैं week and तो and के जगाते हम और लगा सकते हैं तब जब हमारे पास जब हमारे पास optional हो कि भाई मुझे कई सारे result में से एक भी चलेगा तो वहां पे हम और का लगाते हैं अब मुझे इसको week number से करना हुआ तो इसमें if लगा देंगे if weekday हम इसको select किया,2 better than equal to 6 6 तो यहां पे week and दाना चाहिए otherwise यह भी दे सकते हैं क्योंकि यह number आता है तो इसमें simple logic लगाया दाशा अब माल लिजे कि इसी में मुझे यह लगाना हो मतलब कि slab incentive परना हो तो क्या होगा जैसे कि मैं यहां पे sales लेता हूँ और land building का उपामा लगाके यहां पे लेता हूँ जैसे और इसी के ऊपर पेशल पेश्टेजी वैल करते हूँ अब मुझे स्लाइब देना है जीरो टू फुर्टी हो फुर्टी तो एट्टी करते हूँ और एट्टी टू अब आप देन तो फुर्टी से उपर होती हां पे 500 यहां पे 4280 हो तो यहां पे आना चाहिए 1000 आप यहां पे यहां पर फैक तो यहां पर हम इंसेंटिव आइंसी लगाते हैं और यहां पर फ्रीमला देते हैं कि if 10 like इन हम देख रहें कि इसमें हमारे पास सब कुछ है कि हर किसी के लिए कुछ नहीं कुछ अबलेवबर है हर किसी के लिए कुछ ने कूछ एबलेवल है इसके लिए हमें कुछ ऐसा करना चाहिए कि ऐसी प्रावलम नहीं हो तो यहां पर हम देंगे कि लेश दर एक्वल टो फुट्टी है तो फाइव अंगे फिर यहां पर वापस इप देंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे और बोलेंगे अगर लेश दर एक्वल टो एक्ती हुआ तो यहां पर वन थाउजन फिर वापस हम यहां पर इसको सेलेक्ट कि यहां श्राइब निश्चरिफ का इस्तिमार कर सकते हैं कि इसको और सिखने के लिए इस से लेटर कुछ प्रोजेक्ट करते हैं तो यहां एक्जाम्पल देता हूं मैं एक अटेनमें सीट की बात करता हूं अब मुझे इस अटेंडिन सीट में बनाना है तो सबसे पहले मैं यहां पर इंप्लूई को देता हूं या स्वियर नंबर नेंट आज का देता हुआ यहां पर आज का देता हुआ एक अपर पर देखते हैं यहां पर यहां डेट को ड्राइग नहीं करेंगे इसमें हम प्लास और फिर इसको आगी के तरफ ड्राइग करते हैं यहां पर पॉल्म आ गई कि अब मैं इसमें इसमें एक बेनिफिट हुआ प्लस कर देने से यहां पर मार्स का डेट डालूं तो पूरा डेट हमारा मार्स के अकॉर्डिंग हो जाएगा अलोर फरवरी का डानुम तो फरवरी के कॉर्डिंग हो जाएगा लेकि छोटी सी प्रॉलम हो रही है कि यहां बह जा रहा है हमें कुछ ऐसा गरना है कि महीने का लास डेट ही रहे तो किसी महीने का last date पता करने के लिए हमारे पास formula होता है E-O month का मत्तर कि मुझे पता बना है यहां पे कि इसका last date क्या है तो हम लगाएंगे formula E-O month E-O month में हम date select करके यहां 0 करेंगे तो आप यहां देखेंगे कि हमारा एक date आगे ठीक है तो हम इसके लिए क्या करेंगे यहां हम करते हमें हमें पता है कि कम इसके हम अठाइस तो होगा ही होगा यहां पे इफ कंडिशन लगाएंगे इफ कंडिशन बल्के इफ इफ इओ इडेट अगर एक greater than हो जाता है और कोई भी एक डेट ले लेते हैं और यहां पे जीरो करते हैं ऐसा हुआ तो ब्लाइंग को जाए नहीं तो अपने डेट में जो प्लस कर रहे हो प्लस हो और जाईसी बात है जब इसकों ड्रैट आगे के तरफ करेंगे तो एर्र आएगा जाए तो इसमें हम इस एर्र लगा जबते हैं और यहां पे हम देते हैं अब हर महिने की लास देट ही आप आएगा जो भी महिना में अगा डालो अगर मैं मालेज यहां पे डाल देता हूं आप मैं यहां पे डाल देता हूं तो यहां पे अप्रेल तक कहीं आएगा मैं मार्श तक कहीं लेता हूं अब मुझे इसके आगे वीकेंज भी लगाना है तो यहां पे हम लगाते हैं जिए टेक्स्ट भी इसको सब्सक्राइब किया और हमने यहां के लिखा टी डी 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 अब मुझे क्या करना है कि जो सट्रदे संदे है उसको हाइलाइट करना है इस तरह से, तो मैं यहां पर करसा रखता हूँ, और यहां conditional formatting में चला जाता हूँ, conditional formatting में आने के बाद, मैं यहां new rules, use formula, और यहां पर जाता हूँ, खोड़ता हूँ, और करा, और इसमें मैं select करता हूँ, बोलता हूँ कि अज़ क्या यह Saturday है, फिर वापस मैं इसको select करता हम इसमें dollar का sign जो column के आगे का है, और इसमें अपना जो color देना है, हम यहां पर अपना color दे देते हूँ, format printer से हमने इसको paint किया, जहां तक data है, वहां पर paint करेंगे तो बिटर है, तो जहां तक सटर्ड़ है, वहां वहां आप देख रहे हैं हाइलाइट हो, अब एक चीज़ और है, कि हमारे पास एक seat है holy day के, इस साल के जितने भी holy day है, यहां पर दिये हूँने है, जिए कि एक जन्बली holy day थी, फिर हमार 14 जन्बली holy day था, तो भी हमारा 11 March holy day था, ऐसी मेरा 17 मही भी holy day होगा, यहां एक करम करता हूँ हमा, पार, 6 April करता हूँ, 6 April भी हमारा holy day है, तो जो भी holy day का list होगा, वह पूरी holy day का list मैं यहां पर दादेगा, और फिल यहां पर हम, जिसे कि साथ, जिसे कि यहां पर 11 March था हमारा, तो एक 11 March जो है, एक highlight हो जाए को डिफरेंट कलर से, जी हां, डिफरेंट कलर से highlight होना चाहिए, तो अब कैसे पता चलेगा कि ए यहां पर है, तो इसके लिए हमारे पास match का formula है, हमारे पास v look up का formula है, बट match और v look up में क्या होता है, कि error आता है, तो हम चाहते हैं कि error ना है, जी हां, हम चाहते हैं कि कि किसी तरह का error ना है, तो क्या करेंगे, तो हमारे पास count if का formula है, new rules में हम जाते हैं, और यहां पर देते हैं equal, count if और count if में हम location जाके h column करके यह देते हैं, वापस attendance में आते हैं और हम यह देते हैं, डिवाई, attendance अटा जाता हूं, बढ़ा हो जाए formula देते हैं, हमने बोला कि अगर इसका result greater than equal to 1 है, तो इसमें D का हम dollar sign अटा जाते हैं, बागे सबसी face रहेगा, और इसमें हम कोई और color दे देते हैं, फिर हम format painter से इसको paint कर देते हैं, तो आपका जिस दिन हो ली दे होगा, उस दिन का इस तरह का same color आपके सामने आ जाएगा, उसके बाद हम इसकी formatting करना चाहते हैं, बहुत हम चाहते हैं कि हमारा formatting उन्हें तक हो जहां तक हमारा data है, क्योंकि यहां पर last में data कम ज़्यादा हो रहा है, तो हमें formatting उन्हें तक करनी है, जहां तक हमारा data है, क्योंकि उन्हें हुआ हम मेश限otा है, जहां तक हमाराई जहें उन्हें हैं, जहां हम जड़ा हमारा घटमें उन्हें हमारा आता है, कि मैं कंदीशनल फॉर्मेंटिंग में जाता हूँ मैं एक ही सेल से लख करना हूँ, माक्स कीज़ेगा, एक ही सेल से लख करना हूँ जो फॉर्मुला रहना है इसलिए एक सेल से लख करना हूँ यहां से यह कंदीशन मोटी रिमूब हो जाएगी फिर नियूर्स यूज़ फॉर्मर को हमने बोला कि ए जो है नौट इप्वल टू ब्लैंक हो तो इसके उपर हम बोलते हैं कि बॉर्डर अप्लाई होगा जै यहां से एप्पर हाएगी जय कि नहीं फॉर्मट में आइब नुकुल तुडिया तो इस प्रेट प्रेट और डिया तो इसा पनी आप को सबाए गा दोलन अपा है तो तुम शेक्स नहीं लिगाना था हमाई धी फाइब लगा को को और इसके बाद इसको सेलेक्ट करते हैं राइट क्लिक करते हैं और हम इसको कस्टम में जाके दो बार से डी डी कर देते हैं कर देते हैं यहां मंत डाल जाते हैं मंत में यहां जो हम इसको इसको सेलेक्ट करते हैं और इसमें हम देते हैं मंडबल वाई तो हो जाएगा फॉर्मुला पेज डी आउट में जाता हूं और मैं यहां से गिल माइन को अटा देता हूं कि मैं जिस महीने का दीड यहां डालूंगा यहां डालती है अपरेल का तो पूरा रिकॉर्ड मेरे अपरेल के हिजाब से आ जाएगा कि दिखिए यहां पर 0 हो गया ऐसा इसलिए हुआ कि हमने काउंट इफ में दिया है काउंट इफ में ब्लैंक को भी काउंट कर देता है तो हमें यहां पर मैनेज रूल में आना होगा और काउंट इफ बाले में थोड़ा सा चेंजिंग करना होगा यहां और तो हमाला लगा जाते हैं और एंडल कर स्वालिय तो हम यहां ले देते हैं कमा कि अब कर देखे लिए फाइब आज आज देखे लिए फाइब हो इस एफ फाइब को कॉपी करते हैं यहां की पेस करते हैं और बोलते हैं कि अब ब्लैंक होना चाहिए ना तो तीस तक हमारे है हाइलाइट हो देखे जिता ही क्यों आटे हैं कि अब करते हैं अब मेरा इक यह एक चाहते है अब बात करते हैं चाहते हैं कि अटेंनींस भी और अटेंटीकली बनता रहा है तो जैसे कि मैंने क्या हुआ कि मान दीजिए कि आठ इंडेंस आप राउते हैं तो अगर आप देखें तो एवरेज जो है एक महीने में आपके पास जो पॉर्टे एवरेज जो है दो से तीन लोग अगर सो लोग है तो दो से तीन लोग ही चुटती करते हैं कि आपको इंट्री पूरे सौलोग ही करने पड़ते हैं तो मैं क्याच करना करती है आप कि हम यहां पर कि हम सिर्फ जो है कि अब सेंट का ही इंट्री करते हैं कैसे देखें देखें देट इंपलूई कोड़ जैसे कि मैं अगर बात करूं कि मैं एक अप्रील को रीव था तो एक क्या करेगा बस एक चार एक तारीक को एक तारीक को सिर्फ एक आदली इंप्लोई नंबर वान ही यहां पर एक्टिव रहे था पर अप्रीया अप्रीया डाए है कि सिद्ध इस पे यहां अप संथ लगा देगा अधिस पयर पर गढ़ा अ इसमें भी गुर्ण है लेकिन दीना अगरा सकते हमारे बाघत यहां पर यहां पर रिपिटेड होगा एंग सब तो हमें यहां पर कोड जलने करना आप यहां देखिए मैं एक वी लुक अप का फॉर्मॉला लगाने जा रहा हूं वी लुक अपने मल्टी से लुक अप के बारे हैं बात करेंगे तो मैंने क्या किया कि date को कोड को date के सांथ combine करने के लिए dash लगा तो separate हो तक आपको समझ में भी आजाएं इस तरह से अपर मैंने क्या किया यहां पे लगाया formula लुक अप का लुक अप में भी मैं अपने date इसके सांथ combine कर दिया इसको इसनल नम्बर के साथ 10% दिया और इसको मैंने combine कर गया अपना data फिर वी बेकप में हम यहाँ आगए attendance पे और हमने select किया और बोला 2,3,4 comma 4,0 यह आगिया फिर मैंने बोला if error को if error और यहाँ पे हमने बोला comma पी अबने बोला कि इसको फिर हम पूरे area में drag कर देंगे लिए करने से परे freeze करना पड़ेगा तो फिरीज कर देंगे a6 से का a freeze होगा a6 freeze होगा d5 का 5 freeze होगा और यह पूरा free जो होगा है फिर हम पूरी डेटा देंगे अगर मैं माली जी की आपका इंप्रूइद नौबर 6 जो है आपका नौ तारिक में अप्सेट नगी था है यहां पे आप देखेंगे कि आपका लिवार आ इंदी अपर रहा है अब अब देखें होना चाहिए और यहां पर एयर जो न चाहिए को यहां पर फॉर्मूला लगाते हैं इस के साथ हम देते हैं और पर और अगर एक एक्वल टू सटार्डे कि कॉमा हमने वापस इसको स्लेक्टिया अब बोला अगर तुम्हें यह दिया है ना कि क्या हुआ हुआ है होना चाहिए यहां पर वी स्लेश और पिक अफ होना चाहिए तो भी ड्रैक्ट परने से परले हमें फ्रीज करना होगा इसके बाद मुझे यहां पर आप सेंट भी करना है तो यह आपस मैं आपने के दिर दे फॉर्मूला पर बढ़ा रहा है बोलूगा कि इस में हमने दिया काउंट इस में मैंने फॉली डे कॉलम में गया और इसको सेलेक्ट करने के बाद हमने बोला यहां पर इसका ज़र्ष्ट greater than equal to 1 आता है तो यहां पर पर दोली डे आ रहा है नहीं तो जो चल रहा है उसको चलने दे लिए इसको आगे बाद करने से पहले हम इसको फ्रीज कर दिया और डी 4 में हम सिर्फ 4 को कि इसको हम आगेंगा पूरे में ड्रेक्टर लेते हैं कि इस अप्रमेंटिक लिए हमारा होडी दे और करनेगा लेकि हो सकता है को यह स्टाप मान विजिए कि चार अपरेल को भी आ गया कि कोई स्टाप यहां पर चार अप्रेल को भी आ सकता है ठीक है जैसे कि मैं लेजिए में इंप्रोई नंबर 6 6 नहीं मैं चार अप्रेल और इंप्रोई नंबर मान लेजिए मैं कर देता हूं सेव तो यहां पर इस्ट्रावर्ट होना चाहिए इस्ट्रावर्ट या हाँ है इस्ट्रावर्ट अचयों इन फिर्शें इस में फिर्से यह वी लुक अपर लगाए हुआ है नहीं और सिर्व आपको 20 करना है तो यह पूरा को कंडिशन्स आप देख रहे हैं इस पूरे कंडिशन्स को यहां पी पे अगते हैं लेकिन नहीं मुझे और भी यह हैं लेंदी नहीं करना चाहता हूं तो वापस मैं यहां पर इस के साथ मैं यहां पर इसके साथ मैं इस एर्ब हूंगा इस एर्ब और फिर इसमें वी लोकर में मैं इसको कभाइन करूंगा बैस से और फिर वापस हम देट को सेलेक करें फिर कॉमा हम चले जाएंगे यहां और हम स्लेक्ट करेंगे इसको आफस और कॉमा और जो बागी फॉर्मूला है वो इस एर्र के सकेंड पार्ट में चला जाए यहां पर मैं क्या कर रहा हूं कि यहां इसका एफ्रीज कर देता हूं हूं दी फाइड का फाइड फिश कर देता हूं एड इसको फिश कर देता हूं थाकि अज़र चेंड ना हूं फिर और इसे के तरह डिरेक्टर रहे कि पी आगे तो इसमें भी और यह बहुत सारे चीज़ें की जासकती है जैसे कि अगे कोंगों कांटुनि घंता मांने कं अन्यों तेन दीत अगर एधा यह होता है आप घंताऊं होता ही 501 हुसर्थ होता है बुक्ता आप लेकोश का आप अि इन्सकुल मोसुक्त थे जरह कर द deal का Battery श चन्थे जरह कर लिया तो फिर आपको जो है कि एचार करते हैं कि अधिक नहीं है तो यह मतलब कि मार दीजिए इसी को पूजा पर ले दीजिए अगर पूजा ने कंट्नियू एक अप्रेल फिर मैं यहां पर दो अप्रेल और फिर हां पर मैं तीन अपर देखे जहां पर यहां कि इसमें क्या है कि यहां रेफर टू एचार अगर नहीं हुआ पर यहां पर देंगे वापस आएगा तो मैं यहां पर उसका चौथे तारीक में चौथे तारीक में चौथे तारीक में मैं इसको एक नमपर को आटीएफ को आटीएफ हो गया तो आटीएफ हो गया तो फिर वहां पर चल रहा हो चलेगा ठीक है लेकिन वह तीन दिन के बाद आटीएफ नहीं हुआ है कि अगर तीन से ज्यादा आप सेंट कंटिन्यू है और आटीएफ नहीं हो रहा है तो यहां पर सिफ डैस्ट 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 रहा है तो उसके लिए हम क्या करते थे चौथे तीन के बाद आटीएफ नहीं होता है तो उसको हम यहां पर डैस्ट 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 कर दें तक यह अब स्कॉन हो गया अगर इसकी अटेंडनेंस नहीं लगेगी आगर इसकी डैस्ट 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 हो जाएग तो यहां पर इसके लिए हमें एक कंडीशन देना पड़ेगा कि एफ और यहां पर आतेंगे काउंट इफ काउंट इफ काउंट इफ हमने इसको सेलेक्ट कर लिया यहां से यहां तर और कॉमा दे दिया अगर इसका आया तो यहां पर यहां पर यहां पर हम सिक्स का सिक्स को फिरिज कर लेंगे हैं यह पूरा फिरिज हो जाए और इसका सिक्स फिरिज होगा पिर इसक्स कर लेंगे इसक्स फिरिज प्रूरा जर यह प्रूरा ओज झानला थे जरी नहें ऊलएक्श कर लेंगे च्छस कर लेंगे लेंगे हमना चीप्त आपने देगा जैसे यहां एवियेस हुआ इस पूरे महिने की इसकी अटेंडन्स हट गए वह वापस मांगे पांच साथ दिन बात आया तो इसाल उसकी डी ज्राइनिंग के लिए यहां से एक बाल अप्ष्कान हो किया है इस प्रिक है तो और भी है कि ABS मुझे लगाना परखा है मैं लगाना ने चाहता हूं कि ABS अपने होगा है अगर वह रिफट विछ नहीं आया तो अट्मेटिकली ABS आ चाहिए ए यहां अगर रिफट विछा नहीं है तो अट्मेटिकली ABS आना चाहिए तो यहां यहां पे हम कमांड करेंगे यहां नहीं को हम देखे कमांड के इफ और इफ में हमने वापस काउंट इफ का फॉर्मा लगाए के आउंट इफ में में तीन को स्वेट कर लंगा यार कि को लिए टीन को स्वेट कर लोगा और इसमें हमने बोला एक क्योंगी तीन निरुप सेंट है अगर ओग्व तो यहां पे आना चाहिए करते हैं आगे के तब ड्रैग कर देना है कोई चेंजिंग में नहीं कर देंग अब यहां पर अटेंडेंस में आता हूं यहां पर एक इसको है आपके एपिस आया यहां यहां पर टी है यहां एक तारीक को तो एक देखेंगे कि यहां पर टी है उसके लगड़ा है इसा तो समझना आहा है कि तो इस तरह से हम आपस में कारते हैं अब अगला की काटेग्री हमारी आते हैं इसके बाद हम सम्झाव टाहिए आपका इफ बता ही दिया उसके बाद यहां पे आपने देखा यहां पे और हमने होई गया अब इसमें कुछ फॉर्मिले हैं जैसे कि इज एक ही जैसा जैसे कि माल लीजिए कि किसी भी तरह का इरर दिखाते हो तो इसके जगह पर आपका जो चाहते हैं सो आता है जैसे माल लीजिए मैंने इसको डिवाइड वाइज लिए तो अगर मैं यहां पे इस एरर लगाऊंगा तो इस एरर इसके जगह पर जो नमबर आप बोलेंगे और नमबर शोग देगा अग लेकिन वो सिर्फ एरर के आरर पर इसके अगर मैं यहां पर इन्ने करता है तो शोग करेगा अगर नहीं करेगा तो यह आपका इस एन्ने के बाद एप आई एफस का इसका जैसे की अभी आपने एक चीज़ देखा कि मैं स्लैड इंसेंटिव लगाया तो जितने कंडिशन इ इस मैंने दिया बट अगर मैं इसी चीज को आई एफस से करता आई एफस आई एफस ए लेटेस्ट फामूला है आई एफस तो मैं यहां पर लॉजिकल टेस्ट दूँगा कि अगर यह लेस देन एक्वल टू फुर्टी है वैलोग ट्रू क्या होना चाहिए तो यहां पर यहां पर 500 आजाए और फिर वापस में वापस मुझे इफ लगाने की जरुवत नहीं है बस वापस में सिर्फ यह लगाऊंगा कि लेस देन एटी है तो यहां पर 1000 आजाए फिर हमने इसको सिलिक किया अगर लेस देन एक्वल तो यहां पर 5000 है तो यहां पर 5000 है तो यहां पर 5000 है इसमें हमें बार बार इफ लगाने की जरुवत नहीं है हम एक ही इफ में कई सारे कंडीशन्स लगा सकते हैं तो जो हमने यहां पर आइंड दिया है जो हमने और दिया है इस सारा काम हम इससे कर सकते हैं दूसरा चीज जैसे कि अगर मान लिजिए कि यही पर बात करता हूं मैं चाहता हूं कि यहां वान आये तो डेली वान टू तरी इस तरह से तो अभी क्या है कि मैं इसी के उपा हमें करता है वान आएगा तो डेली आएगा टू आएगा तो मुंबई आए त्री आए तो कुल्गता आए ऐसे नंबर देना हमने तो आपके सामने आपका ओफिस 365 का एक स्विच का फॉर्मॉला क्या करता है आप बस इस पे यह राज द लॉजिकल ऑपरेशन नहीं लगा सकते हैं जैसे की गेटर दन इकॉल पर से नहीं सिब आपके एक्जैक्ट वैलू मैंच करेंगा कि मूद आए तो कि यहां पे थी हो तो कोल्काता है कि इस तरह से देश्कता है कि इसमें हमारे पास आता है नॉट नॉट फॉर्मॉला क्या होता है जैसे कि अगर आपका ट्रू हो और पोजिट करना चाहते हैं यहां पर यह फॉर्मॉला लगाया तो इसमें क्या था कि यहां पर यह था कि यहां पर पास देगा अधर भाज फैल होगा लेकि सदर्मी आपका प्लान मतलगी है कि नहीं नहीं मुझे इल्टा करना था कि यहां पर ट्रू हो तो फेल दिखाया पर और यह हो तो पास दिखाया तो पूरा के आपको बहुत बड़े-ब़े फॉर्मॉला ते यहां भी तो not क्या करता है कि आपका यहां प्रिकमेट आगर आपका true है तो not क्या करता है कि इसको false में तकि और false है तो true opposite कर देता है जैसे हम माइनस लगाने पर करते कि अगर आपने आप नमबर दिया अगर मैंने माइनस नमबर माइनस select करके डिए-तो आपको तो आपका मैनने सिर्ट्रिट्र हुआ है अगर हमने आप आपको प्रिंच करेंगे तो अनक्तिश करें प्लस नहीं होता है और उसके बाद इसमें आपका आता है टूर्ण फो यहां पर यहां पर इसमें से किसी एक कोई चूज करना दोनों को नहीं छोड़ना तो उस केस में मैं यहां पर यहां पर इसको सेलेक्ट किया अब यहां पर देखिए अगर मैं डिलीट कर दो तो फॉल्स आएगा और हम दोनों ने वाई कर देंगे तो फॉल्स आएगा यह आपकी उपड़ पर देखिए लॉजिकल के टेगरी हमारा खतम हुआ अग्दी के टेक्स की के टेक्स की को समझते हैं ऐसी चर्ट की करेक्टर को अगर में यहां पर कोड देते हैं तो उसका कोड दिखा लेता है और यहां पस काय जो है अगर आपने कोई नाम डिया आ लिया ओ मार लिया तो चीह दॉचित और फामुला founded कि अनुवांटेट तरा इने आप नाम लगा लाइए ऑजी तरहिए से कभी गा होता है कि आपके ऑस में हमार कर लिया तो यहां पर देखेंगे यह हमारा क्लीड का फॉर्मॉला होता है उसके बाद हमारे पास लेंद का फॉर्मॉला होता है जो के लेंद दिखाता है कि इसमें ड़गा हुआ है उसके बाद इसके और फॉर्मॉला हैं और फॉर्मॉले होते हैं उससे पहले मुझे ज्वाइन के के बारे में बता जायता है हुआ है कि मैं यहां पर समय है हुआ लिए में हें सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब पूरे वह करना है तो उस case में को सेपरेटर यूज नहीं करता है को सपरेटर चाहिए तो उसके लिए हम यहां पर तेक्स ज्वाइन का फार्म निसको स्लिक्क किया और यहां पर किया अब इसके चोड़ा सरक है इसके लिए मुझे छोटा साथ डेटा ना थे आप यूज किये होंगे अच्छा वी लुक प्सक्राइब पता नहीं है तो यह सब्सक्राइब पता नहीं हो अब पता है वे लुक अब चले जैसे कि अब मैं बताता हूं कि मैंने हां पर प्रुटा लेगा और पूजा सब्सक्राइब तो इसके लिए हम यहां पर वी लुक अप इस्तिमाल करेंगे इसको सेलेक्ट करेंगे लुक पहलो और अपना टेटा को सेलेक्ट कर लेंगे पूरा डेटा को और फिर कॉमा टू क्योंकि दूसरे कॉलम पता करना में सेल्स तो कॉमा टू और यहां पर कॉमा जीलो कर लेते हैं यह आपका नीटू जो होगा होना चाहिए है कि नीटू कई बाव इपूटेड है मुझे सबकी वैलू यहां कॉमा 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 करके लाइए तो वी लुक अप ऐसा पॉस्विटी नहीं कर पाएगा यहां पे हम टेक्स ज्वाइन उस करेंगे नहां देते हैं कॉमा यहां देते हैं ट्रू लेकिन हमें ए सब्सक्राइब करें अगर एक पूरा इक पॉर्टू नीटू है तो इसकी सेल्स को शोगा है कि यहां पर कंच्रोल सिप्ट एकपर आपने आपने और फॉस में जहां ब्लैंक करना होगा जाहां कि यहां कि इतना वाट की वैलू है एक साथ कॉमा करके देए टेक्स्ट लाइट करना है फिर बॉला की पूरा रेंज में जो गांज में उसकी जो सेल्स में पॉइंट है और जहां सेल्स नहीं होँ है वहां पर ब्लाइट यह तो टेक्स्ट लाइन एयरे करता है एक नहीं पूड़ें आपको यहां पर दे दिया यह पूरे विजर्ट आपके तो टेक्स जोइन है यह तो आपका 65 का पाच है ना आप इस ना आप सर अगर मालो यह 13 और 16 करना हो इसको यूज करना हो तो आपको याद है सरक्षाइब आपको यार्य है और आपको यूज कर सकते हैं लै कि इस फॉर्में के शाइब कर सकते हैंना है यहां पर आपे यहां पर कहता है अब जैसे कि हम ने वी इस का फॉर्मला यूज किया तो इस इसके formula में क्या था कि मैं यहां पर यूज किया RAM और यहां देदिया RAM formally logic जो है दोनों को equal कर दे रहा है और मुझे exact match करने है तो exact match करने के लिए मैंने यहां पर exact यूज किया और इसको select किया, comma, इसको select करें तो दोनों आपस में exact होंगे तभी match होगा नहीं तो match नहीं होगा तो exact match होगा तभी match होगा तभी match होगा, otherwise match बिल्कुल नहीं होगा तो यहां पर आपका find formula कोई भी आगर आपने गहार लिखा है उसको find करना है तो जैसे कि मैंने यहां लिख दिया खुमार at the rate ndia.com यहां पर मुझे अगर इससे पता करना है कि add rate है या नहीं है तो find formula क्या करता है find formula इसमें find करता है add rate को add rate और हमने इसको select किया कि इसमें इंकामा और किया अगर होगा तो उसका location देगा कि कितने character बाद है 6 नहीं होगा तो error देगा इसके बिहाब पर आप left का formula लगा के separate कर सको 6-1 अलग कर देगा एक right का formula होता है तो कि right का formula right से select करता है तो इसमें अगर मैं number दिया 6-7 तो इसको अलग कर देगा otherwise आपको और करना है इस example में तो मैंने बोला कि length complete length minus 6 क्या आपका अलग कर देगा क्या आपका find left or right का formula अगर आपको mid से अलग करना हो जैसे की इस तरह से अलग करने के लिए हमारे पास mid का formula होता है कि mid इसको select किया होना formula for 5 5 से start करे और 3 तक चले 3 लेटर अलग करें mid mid select करता है और find के साथ मिलके तो और इसको automate कर सकते हैं उसके बार हमारे पास एक formula होता है fixed का fixed होता है एक हमारा dollar होता है जैसे की हमें number भ्यात इस number को हम different different format से इसको change कर सकते हैं जैसे की हमने इसको percentage लगा दिया हमने इसको comma लगा दिया कुछ और भी लगा सकते हैं हम चाहते हैं कोई formatting का इस तरह से ना होता है तो उसके लिए आप इसको dollar में रखते हैं तो dollar sign के साथ आएगा और इसको fix में रखते हैं तो fix इस खासकर इसका इसका इन्वाइसिंग को अगर आप में इसका यूज करते हैं लोगे इसके किसी भी तरह का formatting formula अप्लीकेबल नहीं होगा इसके बाद कुछ conversion formula है उसके इक परशान दीजिए जैसे कि हमने आपे सुझीत लिखा इसको upper में करना है तो हमारे पास upper का formula है हमें इसको lower में करना है तो हमारे पास lower का formula है मुझे इसको proper में करना है तो हमारे पास proper का formula है पर श्रुन्षी है एक पर राओ उसे आप यहां पर हमारे बार पास है है पर आप युद्ट हो गया यह बार हो गया इचाल फेला हिए अब कनी का क्विदध हो गया घ्लिक में में करता है हमारे पास value है जो कि इसको convert करता है एक हमारे पास number value है बोनवा काम से भी है इसको वापस number में convert करते है उसके बाद यहाँ पे आता है जिसे की substitute का formula जिसे हमने यहाँ पे कोई value रिखा उसको किसी और में मुझे replace करना है मारे पास यहाँ substitute का formula होता है जो कि इसमें किसी particular character को another character से replace कर जाता है that is substitute formula कुछी तरह से मारे पास replace का formula है replace का formula इसमें से आपको अगर replace करना चाहते हो कि भाई position के चाप से एक character को replace कर दे सब्सक्राइब करेक्टर के हिजाब से replace करता है और replace जो है हमारा position के हिजाब से replace करता है अब इसमें आगे बढ़ते हैं replace के बाद देखते हो क्या करना चुटा हुआ तो सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब करें तो अब बीश्णिंची सुन्डा हुआ है तो अब दूसरे वाले को चेंज करना हो तो फिर उसको उसका पॉजिशन देजिए तो दुबारा ने प्लेट ही कहेंगे तो एक बार में एक ही पुजिशन को चेंज कर देखते हैं एक बार में एक बार एक ही पुजिशन को चेंज करेगा दुबार रिप्लेश लगाना पर आप यहां पर आठ के नबर से एक लेटर को श्लैस करें क्या है क्या है मुझे दो मिट दीजेगा मैं मौन का भूने दो मिट दीजेगा क्या है तो हमारे पास टेक्स फॉर्मूला हमने कवर कर लिया टेक्स के बार अगली कटेगरी आती है हमारी डेटर टाइंग में ठीक है सबसे पहला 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 डेट से पर जानिए कि अब डेट कैसे लिखेंगे अगर आप यहां पर डेट लिखना चाहते हैं तो डेट कैसे लिखेंगे कि अगर महीने का अ महीं का वी इसलिख सब्सेदक सबस्क्राइब कर 16 है मैं यहां पर कि अलगकर अलगकर मश्क्राइब कालग तो कि अलगकर अलगकर सबस systematically हो सकता हैchu तो मैं यहां पर इस तरह से पालगा फिर смотрите जो इसमें डेट में आगा बढ़ते हैं अगर माली जी कि आज का फॉर्मुला लेना है तो हमारे पास टूडे का फॉर्मुला जो कि आज की सिस्टम डेट देता है नाओ का फॉर्मुला है मुझे आज के फॉर्मुले में अगर इयर अलग करना है तो इयर का फॉर्मुला है जिससे में इयर को अलग कर सकता हूँ हमारे पास डेट का फॉर्मुला है इसका मन्त का फॉर्मुला हो जिससे मैं मन्त को अलग कर सकता हूँ और हमारे पास दे का फॉर्मूला है जिसमें से दे को अलग कर सकते हैं इसी तरह से हमारे पास टाइम के लिए हमारा आवर का फॉर्मूला है जो कि इसमें से आवर अलग करता है मिनट का फॉर्मूला है जो कि इसमें से मिनट को अलग करता है और हमारे पास second का formula है जो कि इसमें से second को अलग करता है date में हम यहां कमाइन कर सकते हैं date, year, month ऐसे ही हाँ पर time का formula है कि यहाँ पर time, hour, dinner and second आपका time कुछी दासे किसी particular time पर अगर किसी particular date में आगर आपको कुछ दिन जोडने है तो 20 दिन जोडने है तो हम यहाँ पर plus 20 कर देगे 20 दिन जुट जाएगा या घटाना है तो माइनस कर देगा लेकिन मुझे आपके तीन महीने जोडने या घटाने है तो हमारे पास e date का formula है e date का formula में हम इस month को दे लेंगे तो यहाँ month add हो जाएगा माइनस करने है तो माइनस 3 कर दीजिए तो घट जाएगा तो बह जाएगा लेकिन किसी date में मुझे दो साल चार महीने और तीन मुझे जोडने है तो उसके लिए हम यहाँ date का formula लेंगे date में हम year इसमें year को अलग की इसमें plus two कर देता हूँ फिन मैं यहाँ month को अलग करता हूँ और इसमें plus four कर दिया और मैं वापस day अलग करता हूँ इसमें से तो day अलग कर देता है आपके सामने आजाए है कि अच्छी तरह से देख भी आप हलो है हलो हुआ हम अब मुझे असर गुद मॉर्णि मैं बोल रहा है यह जो टाइम वाला है टाइम को हम exact minutes में calculate कर सकते है क्या चाहते हैं गोड़ी नाइन आवर्स खटीनाइन मिनट से रही है हां तो इसको आप कर किजिए इसको टेक्स प्रमूला में जाए इन्वर्टि कॉमा में M डाल देजिए टाइम में मिनट में कवर्ट ही जाएगा मिनट में कर वहाँ बहुत लंबा दिख रहा है ना सर क्योंकि यहां की टाइम यहां की टाइम को लिख रहा है तो टेक्स में सी टाइम को डालिएगा अगर इसमें सेकेंड भी रहा तो 9 आवर्स 40 मिनट्स और 10 सेकंड्स ऐसा अगर कोई डेटा है मेरे पास इसमें सेकंड्स भी है और उसको मुझे वो मिनट्स में कनवर्ट करना है यहां नावर्स 40 मिनट्स 10 सेकंड्स सेम फार्मूला होगा है सेम वार्मूला होगा तो दो देट की टेट्री फ्रेंस लिखारना है तो लेटिश डेट माइनस अल्लेट इसंदिश को डिलिऊज्ट कर देजे तो यहां पर हमने 10 यहां पर हमने माइनस कर दिया तो आपका डिफरेंस आ गया उसी तरह से एक हमारे बाद फॉर्मुला डेश का है तो डेश फॉर्मुला भी डिफरेंस निकालने है काम करता है लेटेस डेट माइनस कर दिया जाएगा उस तरह से मैं पास यहां पर एक डेश 360 का फॉर्मुला है जो कि दो डेट के बीच में डिफरेंस निकालती है लेकिन उस साल को 365 नहीं साल को 360 दिन लेती है पानिसिलियत कर दिफरेंस निकालता है मुझे ऐसे दो डेट के बीच में डिफरेंस निकालना है लेकिन सटर्टर अन संदे को इग्नोर करना है हमारे पास फॉर्मुला है नेट्वर्क डेट इसको स्टार्ट डेट कॉमा एंड डेट आपको यहां पर देखे आगए सटर्टर संदे के लिस्ट है विसी होता ना पंदर अगाज सभी जर्मरी ऐसे लिस्ट को सेलेक कर लीजे उस लिस्ट को भी इग्नोर करके आपको एक्जैक्ट वरकिंग डेट द कर सकते हैं, NetworkDate.INT सेलेक कर लाइए। इस में आप डेट कॉमांड डेट सेलेक कर ल bog डेट और उसके बाप को यहां पर वीकंस देना आओगा हुआ कि किस वीकंस को आप अलग करना चाहते हैं जैसे कि मैंने सेलेक्ट कर लिया मुझे अलग करना है सिर्फ संडे को हमने संडे के 11 नमबर सेलेक कर लिया और फिर हम अपना होली रे लिस्ट सेलेक कर लेते हैं फिर हमारा आपके सामने ये अलग हो गया तो दो देट के बीच में इस तरह से ले सकते हैं अब बात हम करते हैं कि अगर माल लीजिये अगर माल लीजी इन दोनों डेट के बीच में मुझे एक पर्टिकुलर डेट है जैसे कि आज की डेट ले लिया और मेरा मेरा 15 वर्किंग देट के बाद मेरा एक और या एक टाक्स कंप्रीट हो जाएगा तो उस केस में क्या करेंगे कि यहां पर हम टेक्स्ट वर्क देट फॉर्मर लगाएंगे स्टार्ट डेट कॉमा नंबर डेट और यहां पर आप अपना होडी देट स्टार्डे संदे मंदे जो भी है सेलेक करेंगे तो आपका डेट आजाए कि 15 वर्किंग डेट स्टार्डे संदे छोड़के या होडी डेट छोड़के कौन सा है वह आपके यहां दिख जाए अगर मैं यहां पर बोलू कि नहीं मुझे सटार्डे संदे अपनी इसाफ से करना है हमारे पास एक वर्क डेट और आइंडियल है उसको लीजिए स्टार्ड डेट नंबर डेट और यहां पर अपना वीकेंड सेलेक कर लीजिए और आप यहां पर कुछी तरह से अगर हम कोई डेट डालते हैं तो डेट में मुझे इस महीने का लास्ट डेट चाहिए तो हमने आपको यह मंद बताया था पहले यह मंद का युज़ों का लास्ट डेट के लिए तो इसके बाद अगर डेट को किसी ने टेक्स में लिख दिया हुआ है जिसे एक जंबरी इस तरह से वापस डेट में करने के लिए हमारे पास डेट वैलू का फॉर्मला होता है इसे फॉर्मेट अपलाई कीजिए आपका आजाएगा पुछी तरह से टाइम को अगर किसी द आपको इसे फास अपर यहां पर हमारा टाइम बैलू का फॉर्मला होता है जिसकि आप में चंबाओ कर सकते हैं तो डेटर टाइम में हमने डेट कर दिया तेज़िए गए देट हो गया यह मंत बता दिया आबद बता दिया मिनाट मंत इंत बता दिया नेटवर देग आई ए बताता है कि कॉम साल साल वीक माइन्हींड इस साल का कौनए जैसे मानलिजी की कोई काम आप ने कोई काम कोई गता हूं आसाल का मैंने लेकिन काम मैं आज ही गतम कर दिया तो बना साल का पांस लाख में इसाल पूरा ना इमंट नहीं गता है तो उस case में क्या करेंगे उस case में यहां पर हम यह फ्रकेंसी अप्लाई करेंगे स्टार्ट डेट कॉमा एंड डेट यह पचीस परसेंट आपने साल का यूज किया हो तो यह इसका यूज इसमान किया जाए आपने ऑफिस सुबह 10 बजे गया है और साम कर थारा बज़ ऑफिस वापस आ रहे हैं अगर डेट सेम डेट का है तो लेकिन आज आप दो बज़े आप ऑफिस गया है और आस तारीक को आप सुबह रात को दो रात कुमान लेज़े एक बज़े आप ऑफिस से वापस आ यहां आप लेकिस में प्र०्ट अबन का सुबह लेकिस अपके पाता है इस पर 500 को में अपके पास या लेकिर इस पर lots को मुझा हां अब बुलिये एक वेडिए ती सर शेट अगर मुझे मंत के अंदर अगर वीक नंबर चाहिए होगा कि फिर जैसे मन्हें होता है उसके बाद नेक्स्ट मंसे फिर नेक्स्ट मंस अभी वन या टूसिटा वन सी स्थाट हो जाए तो जाए वहां कि वीक नम्बर सट अटे नम्ब कि वीक नम्बर चाहिए होगा सर मुझे मतलब कि एच आपको कि किस महिने में कितने सटाड़े संड़े है या फिर वीक दे कितने है नाइं सर मुझे जैसे अगर मैं मंदे से वीक स्टार्ट करता हूं तो एक वीक हो गया फर्स्ट फिर जाए सेकेंड थर्ड वीक फॉर्ड नम्बर चाहिए मतलब फर्स्ट वीक हे तो फर्स अजय स्ट शंड वीक है तो स्कंड नहीं था प्रिशन पहरी सी बताया नहीं कि इसके फॉर्मोला नहीं है वीक नम्बर सी आपका नम्बर ऑफिज बताता है यह साल बता है लेकिन आप अगर एक साथ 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 गैप ना अचा तो सटरे संदे सभी मतलब नहीं है आपका सेविल से डिवाइग करेंजी 149 351 सब्सक्राइग जी प्लीज मूल रखिए अपने माइक को अच्छा तो एक काम का डिस्टॉप मताव ओ आद्म अच्छा तो आपने इस निए तो आगे बढ़ते हैं इसमें में हमारा अड्रेस का वामुला है अगर हमने यहां पर रो नंबर और यहां पर हमने नंबर ले दिया इसमें आप नंबर और यहां पर आपके नंबर आगर है और अड्रेस आपके साथ करते हैं यहां पे हमने मंद्ध यहां पे बैने सेल्स करें तक मुझे यहां पे बट मेरा डेटा सोटेड तो मैं क्या करूंगा यहां पर फॉर्मल लगांगा अध्रेस का मैं पास चूच का फॉर्मला होता है कि अगर मैं यह वन आया तो यहां पर जैन आएगा तो यहां पर आपका अप्रील आएगा अगर यहां हर मैं यहां पर फॉर्स्ट मंत ले रहा हूं और फीर यहां हम जैन अपर जुलाई और यहां आते अक्टूबर तो हर क्वार्टर का यहां पर मैं जुला दे रहा हूं तो यहां पर थ्री या इस तरह साथ है तो यहां पर अगर मैं एक करूं मैच का फॉर्माल लगांँ मैच मैच मेर्च में जैन इस लेक्ट करता हम और यहां इक इल्लिय को सवस्ट कर दें और रो नंबर एक है, यह हमारा A2 आ लिए है, फिर वापस Address का फॉर्मॉला लगाता हूं और बोलता हूं कि रो नंबर 2 PLUS 2 और कॉलन नॉम्बर हुआना है। इस बता दिया कि A2 से A4 तक हमारा A2 से A4 तक है। फिर इसको एक address formula के जो हम सम का formula यहां डालेंगे तो सम के formula में इस तरह का reference चाहिए तो हमने इसको आपस में combine कर दिया यह हमारा a2 से a4 आ लिया a2 से a4 अब हम क्या करेंगे इसको वापस indirect formula के अंदर में indirect formula के sum के अंदर आएंगे sum indirect indirect और रिजल्ट जीरो आया क्योंकि हमने यहां पर गलत कर दिया है यहां पर टू होना चाहिए क्योंकि वी कॉलम में है ना जल्ट आपने सामने आ गया अब इसको combine करके एक Excel मों मर्ज कर दिया तो इंडारेक्ट और इसमें आपने दिल वह सीखा आपने match को सीखा आपने चूंज को सीखा आपने address को सीखा और आपने इंडारेक्ट को सीखा उसके बाद अगला आता है हमारे row and column का अगर मालिजे कि मुझे एक seat में मुझे 3 लंबर देना है तो 1,2 आप लिग के निजी के तरफ इसको drag आप सकते हैं अगर बीच में से अगर मालिजे किसी चीज को आपने डिलीट कर दिया तो डिलीट हो जाएगा नहीं हमारा अपलाई करें और इसको नीचे तक drag करें अब बीच में अगर मैं यहां से डिलीट करता हूँ देखिए consequence लेगा प्रॉलम ही है कि मैं row का formula मालिजे मुझे सेरियर नंबर यहां से चाहिए अगर मैं यहां तो row का formula लगांगा कोई बात नहीं कि इसमें से माइनस 6 कर दीजिए आपका 1,2,3 आया है इस तरह से कुछी तरह से से नमारा column का formula है कि जिस column में लगाएंगे उसका result आपको देदेगा या कि इसके अंदर भी या रो के अंदर भी किसी का reference देते हैं तो उसका column नंबर आता है और vertically करना हो तो आपका row horizontally करना हो तो column का इस्तमार आप कर सकते हैं अच्छा sir row में एक शुटी सी query की जैसे मालो कि delete को इसने अपने अपने number को pick कर लिया अगर मालो मुझे इसमें add करना हो और control करते तो same उसके लिए जैसे मालो कि row के बीच में मैंने कुछ insight कर दिया और उसके बाद उसको control कर दिया इतने जितना दर तक जितना रू तक मैंने उसको insert कर रहा था हाँ कुछ तक मैंने इसको insert कर दिया तो बस इसको control कर दिया अब एक फॉर्मूला हमारे पास आता है वह आता है फॉर्मूला टेक्स्ट फॉर्मूला टेक्स्ट फॉर्मूला क्या करता है कि जो फॉर्मूला आप लगा रहे हैं वह बताता है कौन सा फॉर्मूला आप ले लगा है तो यहां पर हमने फिल्ड वैल्लू दे दिया फिल्ड वैल्लू में वैल्लू फिल्ड दिया रता दिया क्या हो मुल्मूला है सिक्मा अप्लाई किया है क्या कर दो यौला है क्या थानने विल्ड दुड दूए क्या कर दो आप थिंगत क्यों क्यादक कर दो अध्या आए लंज प्यूमूला क्या थानने प्याए रल्ड वैल्ले दिल्ड गट्वां यह ओविस्टी वाइक को नहीं होना है सिर्फ नहीं को नहीं होना है सिर्फ नहीं है यह ओविस्टी वाइक को नहीं होना है कि यहां पर इसने दे दिया 82 और यहाँ पर देदिया प्राइज एक नियुक्त पर देदिया अब देदिया प्राइब कर देदिया अब कर देदिया अब देदिया एक्षब एक तो ओम ब वन कि इसके बाद में इसके बाद में बढ़के होताता हूं ठीक है नया फॉमुला ऐसा ओफिस तीज़ फाई मैंने दो मेना पहले इंस्टॉल किया नहीं इसके बज़ बता हमां ठीक है कि इसमें आपके फिल्टर का फॉमुला है तो अगल सीट से लिए आगया है फिल्टर का फॉमुला क्या करता है अब हम इसके लेता हूं अब हम इसका फॉमुला है लिए अब यहां पर में फॉमुला लेता हूं फिल्टर अब इसमें मैं उन्हें और इसमें मैं ने और दी के चाओ और दी कठ दूंप वॉद्षि को काaros यह कर दो दो कर दो कर दो कर दो दो पिल्का रेंज और आरे कि कि तो नहीं कि दिपार्टमेंट को यूनिक मना के अलग रखना और उसको लिंग देना हो नहीं आसा कुछ नहीं है कि गुगल सीट में यूज करता हूं गुगल सीट में क्या होता है कि आप पुरी के पुरी एक रेंज को फिल्टर कर सकते हैं और यहां के फिल्टर का फंबला अपना हुआ है और मैं दूंगा रेंज को कि कि अगरा कि अगरा कि अगरे तू से अगरा को कि अगरा कि आप से वी फाई लिया और हमने अपना डेटा रेंज लिया ठीक है इसके बाद मुझे बताना परेगा इस इक्वल टू एच तो आपको सबस्क्रीब डेटा रेंज लिए उसके बाद बताईए कि आपका किस कॉलन और किस एरिया में क्या मैंज करना है तो आपको यह देटा आजाए ऐसे लिए लिए जाता है इसमों के जिए प्लिए अजम यह जाता है कि तो हम आपके इस्वामुड नहीं नहीं आपको जाता है कर लिए शॉट में हमने इक रिए अपना रेटा रेंग ले लिए और यहां पर हमें शॉट और इंडेक्स किसके कर्डिंग करना है था हमें बोला one two name कर्डिंग और order हमें बोला ascending करना है यह देखिया आपका रिए शॉट आपका शॉट होगया वन पहले कॉलन से मालेज इसको दो कर देता हूं तो नीम कर गॉस्ध कर लेगा तो एक शॉट अलग अलग लग सीमें आपको शॉट कर देता है अब अब का था है शॉट बाई इज नयीव फॉर्मले है शॉट बाई शौर्ट बाई में आपको अरेंज करना है कि मुझे इसको शौर्ट करना है और किसकी अकॉर्डिक शौर्ट करना है करली वाइकेट मैंने बुला कि यहां पर पहले पर पूजा आया कि पर देव आया कि आपको जिसे आपने एक डेटा ले लिया और एरे 1 और शौर्ट और नहीं दिया थे आपको फिर आपको देना है शौर्ट और सेंड में झाल झाल क्थ झाल क्थ झाल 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 तो मैं आपे कोट कर साँ कोट में यहां पर बांग दिया यहां पर यहां पर गड़ा यहां पर भी ने बुट झाल अब मुझे यह डेटा है और मुझे अगले सेल में यहां पर रिकॉड चाहिए यहां पर जैसे की जो चीज़ा में दी जाई है इसको यहां पर हम इसको पेस कर देते हैं तो मैं यहां पर मालिजे मुझे 65 आपको यहां पर 74, 73, 43 इनका रिकॉड चाहिए एक एक करके कॉपेस करेंगे तो काफी दाइंग रखनेगा तो यहां पर हम सिम्पल वी लुक अपता इस्तिमाल करते हैं कि वी लुक अप और यहां पर टेबल एड़े मतलब की कौन सा डेटा है लाद की का लुक अप कर रहा है इसको कॉलन को तो मुझे यहां पे अपको यह देना पढ़ाएगा और को मुफक में यहां पर लेटाएट करता हूं गाता हुआँ Reais यहां पर 3 आ गया, फिर वापस मैं यहाँ, VLOOKUP रप्पाँगा, इसको select परण। इसी तरह से हर कॉलमी के लिए आपको 1 by 1 VLOOKUP लगाने परेंगे, कि प्रोंगा इसका सोलूशन क्या है, इसके दुशन है, कि अगर आपका इसका sequence और इसका sequence सेम है तो आप array लगा लेजे आप पूरे को select कीजिए V look up दीजिए look up value को select कीजिए और वापस data में चाहिए और यहाँ data को select कर लेजे और यहाँ curly bracket में आप number देदीजिए 2, 3, 4, 1, 2, 1, आपका फोड़ा हो देखेंगे आपका फोड़ा हो देखेंगे या दूसरा तरीका अभी हमें आपका फोड़ा पता है match का फॉर्मला बताया था match क्या करता है किसी भी data को row and column पे match करता है और result आपको 0 देता है तो दिया तो मैं इसी चीज को VLOOKUP के अंदर यूज कर सकता हूं फिर VLOOKUP और यहां पे हम data पे गए और यहां हमने match का फॉर्मला लगा लिया कि match, match में a2, and range rate a2 ने a1 नहीं आँ हुगा a1 यहां वी 1 वी 1 वी 1 कॉमा और यह पूरा range हमने ले लिया and comma 0 कर दिया वापस comma 0 VLOOKUP और match को आपस में merge कर दिया अम उसको आगे करने के लिए मुझे इसको freeze करना पड़ेगा इसको drag कर पाऊँगा यसे हो रहा तो मैच करने का मतलब यहां पर क्या फाइदा है आपको यह हुआ कि और एक बार में एक सिल का रिजल देता है उसे टू आप डाली है फिर यहां विलुक अप लगाया ठीक आप यहां लगाया चाहणा तो आप 20 कॉलन है तो 20 बार वी लुक अप्लगाना पड़ेगा कोई कि हर बार आपको कॉलन में अलग डालना है ना अब बट नीरेज वाला में तो आप जो एक बार भी लुक लगाए सारा का वेल्व आ गया हो इसमें क्या होता है कि आपका इसका सिक्वेंस सेम होना चाहिए ना सर आप जी कि आपने आप यह थो आला पूदा नूंबर आपको डून में डालना पर जाएगा यह तरीका है इस तरीका सिंपल है कि आपका अगर नेम जो हेडिंग आपकी हेडिंग और डेटा एक जैसी है तो मैश लगालीजिए मैश क्या करेगा हेडिन आपका यूनीक कि णबरस टार्टिंग में हो लेकि अगर्ट ऐसा हुआ कि किसी डेट में आपका वी कब्स की मृण अझा आपका वी स्टार्ट इन शॉम बैसिए घूजिए व लैसे ही może है इसमय मैं मालगें हम इसको विनक का मदे आता हूं है इससे आगी के चीज़ उठा सकता है कि इससे पीछे के चीज़े नहीं उठा सका है हमझे लेफ्ट टु रैट होता है रही हाँ लेफ्ट टु राइट चलता है तो क्या करें कि उसके दो तीन ही जांपल है दो आप कर सकते एक के लिए आप प्रॉफिस 365 चाहिए हमारे हमारे सोता है इससे हमने हमारे कोड है कोड को थरा से हमारी कोड है यहां पर वन दिया तो मैच का फॉर्मूला आगाता हूं तो मैच क्या चरता है कि इसका sequence number देगा मुझे comma g- sequence number के यहां से ढूनेगा 1 & 2 इंडेक्स का फॉर्मूला क्या करता है कि पूरी एरिये पे आप लगाए कि बताता है इसमें कि आप इसमें बताई एक कॉलम नंबर मैंने बुला कि मुझे चाहिए मान देजिए अब प्रड़क्ट वान इसका फीपोर का तिहां का नंबर वन कर दिया और कॉमा रो नंबर मैं यहां पर मैंज का रिजल्ट कर दिया तो हमने पेहले हमारा कॉलन रहता है तो हमने यहां पर पहले कॉलन पहले रो नंबर दिया फिर कॉलन नंबर वन दे दिया है अब देजल्ट आएं इंडेक्स और मैजट एक साथ लगा सकते हैं रहे होगा है कि मुझे अगर एक नंबर का जाए और मैस की फॉर्मले में हमने इसको स्लिक्ट किया इस नंबर को स्लिक्क किया और हमने इस एडिये में लुक अप किया कॉमाजी यह अगिया रोल नूमबर को नंबर पी से इनका फोर है तो मैंने आप फोर दे दिया और और यहां पे एंटर ना रहा है तो यह वी लूक अप की तरह विएक करेगा हमारा 13 करूंगा तो 13 का जाएगा 8 करूंगा तो 8 का जाएगा लेकि इसमें आपको पूरा डीटा स्लेक्ट करना होगा डीटा कम और ज्यादा होगा तो दिख्कत होगी तो यहां पे हमारे पास ओफसेट का फॉर्मुला है ओफसेट हम यहां इसको सि्लेक्ट करेंगे एंट रो हो कि माख नगा कि जगा है अगरत मीग लिए हम सिलेक्ट करेंगे स्टार्टिdle यहां से स्टार्ट है पर रो नंबर के लिए मैस का फॉम्मा लगा लेंगे मैस का फॉम्मुला रो में यहां नीचे देगा इसमें से ढून के मैस का फॉम्मुला देगा जी से बलेगे जी रो वान टू थृ तो आपका रिजल्ट आगया जो 123 अब देख रहें कि यहां पर 30 है यह 16 दिया हमारा 16 क्यों दिया क्यों कि यहां दखिएगा कि match हमेशा counting 0 से start करता है जैसे कि मैंने offset में इंडेक्स में हमने दिया था यहां पर column number हमने दिया था मालीजी यहां पर 4 दिया था न सर्थ बट यहां पर column number 3 देना पड़ा उसी तरह से row number भी मुझे यहां पर 1 माइनस करने होगा तो कि offset की जो गिंती होती है वह 0 से start होती है और आपका index जो है 1 से start करता है तो दोनों में दिक्कत है तो यूज कर सकते हैं या फिर आप अगर ओफिस 365 यूज करते हैं तो simple हमारे पास एक फॉर्मुला है एक्स लुक अप का लीजिए लुक अप बैलू को सेलेक्ट कीजिए और आप लुक अप एरे हमने लुक अप एरे में अपना यह डेटा ले लिया कि मुझे इस में से लुक अप करना है तो हमने बोला मुझे पीवन को रिटर्न करना है अगर वैलू नहीं मिला तो वैलू नहीं मिला है तो मुझे यहां पर ब्लैंग करना है कि यहां कि यहां कि यहां होता है तो जो एक्स लुकाद है वह आपका इंडेक्स मैच ऑफसेट मैच और आपका इफ एर्र सब का काम एक साथ कर देता है लेकिन यह आपका ओफिस 365 में इस हो रहा है सरनाम की में यावाज आ रही है आपको कि यहां पर जैसे कि हमने एक्स लुकाद का पार्ट आपका हुआ तो वी लुकाद में और भी बहुत सारे चीजे हैं तो आपने इन सीखी थी पहले और आप लोगों के बहुत से भी लुकाद में आपका तो वी लुकाद का काम करेगा ने तो यहां पर मैं यूज करूंगा लोगों करूंगा और यहां पर कॉलम इंडेक्स नंबर के जगाँ पर रो इंडेक्स नंबर दिना पड़ेगा टू और कॉमा जी दो इसको भी आप ऑफसेट मैच या इंडेक्स मैच से कर सकते हैं अब श्राइब देखिया है कोई खास नहीं है इसमें पाल। यह फीलुक्त फाश्राइर लिग्र पिलुकपी श्लुकॉब होता है कि और कहंट कर दिया असा इसे किया इस सकते अधिया अब पॉर लाह कि आपका ब्लुक अब हैरे रियर में इसको सेलेक्त करता है और डेटा को और रिटाएबर को mart को जेकता लिए आपका है अपको हमेशा हम जीरो डालते रहे इससे पहले आपको मैंने का फॉर्मुला वताया है तो आदे पहले आपको इसका होगा तो आपने देखा कि इसमें हमने incentive के लिए क्या किया हमने incentive के लिए इसका इतना लंबा हाम में apply किया इसको यह किया जा सकता है कैसे जीरो फटी वान एक्टी वान एन एन धूर इस तरह से starting of और फिर यहाँ पे आप वी लुक अप डालें वीुक अप लुक अप गालिए अपनी डेटा को सेलेक्ट कर लिया और कॉमा वार एंट टू एन कॉमा जीरो जगा डालते हैं तो इनने आएगा तो जीरो के जगह पे आप यहां के वान डालते हैं कि देखेगा कि 80 किस से बड़ा और किस से छोटा है और उसका वहां पे रिकॉर्ड आ जाएगा कि मुझे यहां पर मालेजिए कि 70 मालेजिटी फाइव है आयस पृट्टीवान है वी लुकप का फाम्मिला भी होता है वह भी इसका यूज कि या जा जा सकता है इससे पर मैं आपके लुकप वैलू में आने के बाद मैंने यहां पर इसको select किया comma result बेक्टर को select कि और enter बारतों की आपके सामने आपके सामने बहुत तो प्रिया शच्टू कर सकते इसके लिए इसमें आगे बढ़ते हैं डेटे में आते वापस अमाल दिजिए मुझी इसमें पूजा का total सेड़ चाहिए तो हमारे पास sum if का formula है sum if का formula जिसमें आप दे सकते हैं कोईकि normally sum अगर आप करते हैं तो पूरा आता है यहां पर आप sum if का formula इस्तमाल कर सकते हैं सामस मगताता हूं यहाँ पर एक पाई लिखा और यहाँ पर मैंने एक्वाल सब्सक्रेंस लगा और साम इफ में मैंने अपना रीज लिए करिता को सिलेक्किया और जिसका सम निकालना है उसका सेलेक्ति इसी ता से मुझे इकर आइवरेज निकालना है हमारे पास आइवरेज इफ का फर्म्ला है जिसमें मैं रेंज लोगा है Joseph की और यहां पर average जिससर रहना है दोगा तो यहां पर मुझे average के लाजाएगा तो इसी तरह से हमारे पास count if का formula तो पहले बताया दोबारा बताता हो count if कि मुझे जिसमें count करना है मुझे को select किया और एक count if आगा हला कि count के एक और देख दो formula और है जो कि number को count करता है count a है blank जो सिर्फ blank को count करता है only for blank को count करता है उसके बार अगला अगली example आती है वो आती है हमारी multiple condition हुए तो या पर multiple condition हुए या पर मैं करना चाहता हूँ कि भाई मुझे पूजा का sales चाहिए को भी greater than 80 जो होगा उसका sales चाहिए तो यहां पर मैं sum किया sum ifs करेंगे multiple conditions है हम इसको select करेंगे comma और पहले से उल्टा करना हूँ करना कुछ sum range कि मुझे sum किसका करना है तो मुझे इसका sum करना है काइटरिया one range आता है कि क्या है तो मैंने बोला कि quarter one है पूजा है पूजा और पूजा और पूड़क्ट वान में हमने बोला कि greater than 60 है कि आपका total है multiple condition इस तरह से दे सकते हैं पहले आपको किसका sum करना है पहले condition का range पहले condition दूसी condition करना है दूसी condition आप sum if के अंदर भी इस तरह के logical operator दे सकते हैं और यही पर अगर माम लिजे मैं यहां पे average if निकालू था गरेंदू ख सब्सक्टं करना है जो कि इस को फाले condition है उसले से हमारे पास count ifs का formula है जो कि count करता है Count ifs का formula है multiple range को count करता है हमने इसको select काउंट इसको सेल्ट किया पी हम राया कि आप मैच करना है इसको इसको सेल्ट किया क्या मैच करना है यह नौ कि आप लगा सब्सक्राइब अभ इस लिए मान लेजिए कि मुझे एक तॉफ ओध फाइब चाहिए है है तो यहां पर मैं क्या करूंगा हमारे पास एक लार्ज का फॉमॉला है जाओं गए इसको इसको सब्सक्राइब हुआ है यह सिर्फ मैकिसमुम नंबर देता है है होstillकानि И Marie का है कि एक मैक्स इस इस तो में मैक्स इस इल चाहिए तुम है वीस मेगए मुझे इसमेघया सकती है मै्क्स में मैक्सस मुझे मैक्ससserा निकलना है in on er लो सिंसरे सैंपार मब हमारा मैक्सस on ल fix do कासे मेजरק हमारा मैक बीडि сво женщal माय दोस्तर को अव मेरा pares ही है ऐसे maximum number आपको को सब्सक्राइब मिन का फॉर्मला होता है यहां से मिनमम वैलू आपको निकाल करेती है उसी तरह से यहां हमारे पास एसमाल का फॉर्मला है तो कि इसमें से मिनमम के पॉजीशन के इसाब से निकाल सकते हैं कar मिनमम होगा आपको देख्यान है है और ऐसी हमांगात है मिन एक्षब है का क्कैर को दियुच से बीजिचेंस के विव रहाप पर मिन निकालता है तो हम मिनम में गानी का पहली कंदीशा और यह मैं गया और कंदीशन रहे में कि आपका मिन रेंज आपको शोटा गया है ओके पासिन स्टार्ट किया हूं तो वी वी ये माइक्रो पावर प्रोग्रामिंग आज का हमारा टॉपिक है सबसे पहले जाने कि वी वी है क्या पर दिस्कार को जाने बहुत सा लोगों के बीच में वी वी ये सब्रेटेड कुछ कंफ्यूजन्स है आज हम इन्हीं कंफ्यूजन्स के ऊपवर आपके साथ डिसकस करेंगे क्या कि वी वी होता क्या है बेसिकली वी वी माइक्रो प्रोग्रामिंग जो है हम ऐसी की करकिते हैं आच aughmumamine की एक का और मीकस प्रोग्रामिंग एक को इन्दर में या da अपने एकौतिक हैं जिसके जर्शेद के एक्सल के अंदर में कुछ आइप वेद्यने इस आपकर इंदर में और में गूशनाए टूल क्रियेट करा है कुछ नए formula केड़ कर सकते हैं किसी process को किसी report को हम automate कर सकते हैं यह programming language है और वीवी.net या वीवी 6 से मिलता जूलता है बट वीवी नहीं है क्योंकि वीवी के जरी हम प्रग्राम बनाते हैं लेकि इसके जरी हम application के अंदर में कुछ additions कर रहे हैं तो कुछ लोग वीवी से aware है किसी को आज recording की permission नहीं मिलेगी आज मैं खुद record कर रहा हूं मैं record करके आप लोगों को भेज दूँगा mail पे तो वीवी माइक्र प्रग्रामिंग जिसे बताया आपको कि आखिर वीवी माइक्र प्रग्रामिंग से मैं करूंगा क्या है यह चीज के जानिए एक अगर जानिए कि वीवी एक factory है तो आखिर उसका product क्या है पूरक्ट क्या है तो वीवी के जरी है जरी हम क्या करते हैं हम बनाते हैं माइक्रोज हम बनाते हैं function और बनाते हैं user form अब यह क्या होता है चलिए इसके बारे में थ्वाचा theoretical discussion कर लेते हैं कि आखिर होता क्या है अगर हम बात करें माइक्रोज की तो माइक्रोज एक कह सकते हैं कि auto palette create करने का options है मतलब कि एक जो काम आप बार बार कर रहे हैं ऐसे काम को करने के लिए एक autopilot generate करता है एक तरह से समझ दीजिए जैसे example तो एक चुटा से example में आपको यहां पर दे रहे हैं कि चुटा से example क्या है एक चुटा सा data मैं यहां बनाता हूं चुटा सा example मैं बनाता हूं कि रायन बिट्व को समुला मैं रंडम डेटा करे लगाता हूं और मांगे इस तरह से मेरे पास कई सारे sheets में डेटा है मैं पांसा सीट कर लेता हूं पांसा सीट में में मेरे पास डेटा है और मैं पेश्ट स्पेशल और यहीं पेश्ट एजे वैलू करता हूं ताकि सारे sheet का data copy paste हो के वैलू में हो जाए अब मुझे इन सारो sheet का data है इस data को रखना है मुझे एक data एक अंदर मुझे एक copy paste करना है एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे copy paste करना है तो कैसे करें अजन्दार जी प्लीज आप double click कर दीजे बड़ा screen हो जाएगा मुझे एक के नीचे एक के नीचे copy paste करना है एक काम मेरे लिए daily basis पर है large scale पर है मैं इसके लिए कोई trigger कोई autopilot create करना चाहता हूं क्योंकि मैं manually करता हूं तो मैं काफी time consume होता है और मैं इस चीज को manually नहीं करना चाहता हूं क्योंकि यह दिन में चार बार पांच बार या महीने में दस बार होता है और काफी time लगता है क्योंकि अभी तो माली 6 है हो सकता है 600 file हो 600 sheets हो कैसे करें दस एक example का तो मैं बता रहा हूं कि मैक्रोज को इस्तमाल कहा करते हैं तो हम visual basic पे जाएंगे एक नया module को insert करेंगे और यहां भी प्रोग्राम लिखेंगे चोटा सा 57 लाइनों का प्रोग्राम लिखेंगे एक प्रोग्राम क्या है यह हम आगी classes में आपको समझाएंगे फिलहाल देखे कि आकर इसका यूज क्या है तो सीधे हम लिखते हैं 4 i equal to चले 12 sheets.count और फिर यहां को next i और फिर हम जाएंगे sheet 1. dot change a1 dot current region dot copy 6 data dot select change a65 dot and excel is up dot offset 1.0 dot paste station if sale dot enter row dot name dot name इस एक code हमरा हो गया इस one को आखी इसके जगा पे हम आई दे देते हैं ताकि हार शीट इसी तरह से जाए है और उसे पहले मैं यहां पे आई आई डॉट इसके वाद यह सीट आई करने की ज़रूरत नहीं है हुए कि अधि अधो पांच पर ने खतम हो जाएगी तो पीछे कुछ समान अनलोड हो रहा है तो पांच पर सी हो जाएगा तो यहां पे हमने अश्री अभी मैं होम टाउन में होना सर वो लॉट टाउन के फसकिया हूं तो यहां पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं है कि हमने छोटा चाहिलोना कोड किया अभी कोड हमारा हजारों सीट को बीतिन सेकेंड में कुलेट कर देगा कर देगा कि तुरा सा एरर हो गया सीट सुना चाहिए था सीट हो गया तो बीतिन सेकेंड में देखिए साले डेटा को कॉपी पेस कॉपी पेस एक के नीचे कर दिया तो माइक्रो का इस्तमाल हम इसी चीज के लिए करते हैं कि हमारे पास अगर कोई बड़ी से बड़ी डेटा है बड़ा से बड़ा पुर्सेज है उस बड़े से बड़े पुर्सेज को हम विधिन सेकेंड में कर सकें लेकिन ध्यान रखिएगा उसी चीजों के उपर सब्सक्राइब कर दिया तो जैसे कि मैंने अभी आपके सामने में दिखाया कि यह हमारा जो सीट आप देख पा रहे हैं आपने देखा है कि एक मैं दुबड़ा और रन करके दिखाता हुआ हो झाल रह clap करके आप देख रहां कि मेरा पूरा का पूरा डेटा के निचे को च bendert को जाना हुआ क теп इसी तरह किद इस काम के लिए हम यूज करते हैं वी ए माइटको परग्रामी कि एक है सब हई कि योज चीजे होती है एक आप अपने ऑफिसेल लाइख में इसका कर सकते हैं लेकिन ध्यान नहिके ये जो चीजे हैं उन चीज़ें पर ही अप्लाइए होती है जिसका यूज हमारा डेली बेसिस पर होता है एह रीपिटेड होता है यह चीज़े उन जीव पर अप्लिकेबल नहीं होता है जो कि मान दीजिए कि आपको एक दिन के लिए आया है अब दो तीन में एक दिन के लिए आया है उसको आप मैनुवल भी एकाद घंटा में कर सकते थे उसके लिए प्रगांमिंग करना सही बात नहीं है को क्या सर्थ तो इसलिए हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा अब चलिए इसमें आगे बढ़ते हैं अब आगे बढ़ते हैं और चीजों के उपर आब हमने बाद को कर ली इसके उपर शीजिए हां माक्रोश की बात के मैक्रोश की बनाते हैं अब अगला बात आती है function function क्या है function का इस्तवाल हम लोग करते हैं कि एक अपने हिसाब से कोई custom formula क्रेट करने के लिए जी हाँ custom formula क्या होता है कि कभी-कभी हमें हमारे जो formula होते हैं वह हमारे work के according नहीं होते हैं काफी ज़्यदा lengthy process follow करते हैं या पि जो हम काम कर चाहते हैं और नहीं कर सकते हैं जैसे कि मान लीजिए वी लुक अप लगाते हैं तो अगर repeated value है तो आपको एक ही value दिखाता है बाकी value नहीं दिखाता है तो इस case में क्या करेंगे तो ऐसे cases के लिए आप VV function की मदद से आप formula create कर सकते हैं या पर किसी formula खुले कि उसको customize करके एक नया formula बना सकते हैं जो कि आपकी result आपके requirement को fulfill करता हो और यहीं नहीं हम VV programming में भी इसका use करते हैं यह अभी मार्कोर्स में इसका use करते हैं तो उस case में क्या होता है है आट यह के सीज में और यह पर काम नहीं कर द दिखने की यह कॉट कर लेकी buat प्रूरत नहीं पड़ती है, यह वी ये प्रग्रामिंग का मायक्रोज का युझा है, अब बात करते हैं यूजर फॉर्म का यूजर फॉर्म का यूज हम लोग करते हैं इंटर फेर्स के लिए जी मालिज ह्या आप पिवर्ट ही apply राते हो फिर्व डारेकश रड्राइभ यह ओप देता है पौप यहुँद में कई सारह इंपूर्ट है कई सारे कंडीशने निस पर पिवर्ट कि उसकी कंडीशन आप यहां पर सेलैक्ट कर सकते हैं क touch तो अब इसमें क्या है कि यह क्या सामने आपके साथ जो पॉपप दिया यहां पर टेबल रेंज या चीज़ सेलेक्ट कर लेते हैं तो इसे बेनिफिट क्या होता है कि आपका पिवट करते ही पिवट के सारे इंपूस को देखते हुए पिवट लगा दता इमेजिंग कीजिए कि आगर अगर ऐसा नहोता तो हमें कई सारे अंगल से पिवट लगाने होते हैं इसलिए इस तरह कि जो पॉप अब है इस तरह की पॉप अब को क्रियेट करने के लिए हम कि यूज करते हैं यूजर फार्म को तो वीविये का बेसलिए तीन पार्ट है माक्रोज फंक्शन यूजर फार्म अब चलिए इस चीज को जानते हैं कि आखिर वीविये का इस्तमाल कब और कहां करेंगे तो आपके 15 या 20 परसंट यूज होने वाली ऑप्संस हैं क्यों क्योंकि बताया मैंने कि इसका यूज रिपिटेशन के लिए होता है ऐसा काम जो बार बार हो तो आपके आपके आफिस में आप डेली पे बिनाने वाले रिपोर्ट्स आपके पास पांच या दस या पंद्रह हो सकती है मैं 15 किसी के पास नहीं होगा तो दस कर अंदर ही निपड़ जाता है तो आप जो बीवी प्रगामिंग का यूज करोगे उसकी समरी आप करनी है अब बीवी प्रगार्मिंग इस्तमाल कर लें क्योंकि ऐसा आप करते हैं तो जितना दिर में आप मैनुवली समरी निकालेंगे उससे बहुत ज़दा टाइम आपका वी वे कोड में लगेगा तो ये चीजे है कि आप जो है उसका यूज करते हैं रिप्रेट जॉब पे या लेंडी जॉब पे तो र दो करते हैं लेंडी जॉब का एकजाम्पल क्या होगा लेंडी जॉब की होता है कि अधा काम जो आया तो एक ही बार है लेकिन आपको काफी टाइम लेने वाला है जैसे की simple example हम यहाँ पर आपको दिखाने जा रहे हैं हम internet से कुछ data copy करते हैं कि आपसी का to track अ कर दो जासे इसी ला इसी लिस्ट है मैं इसी लिस्ट को कॉपी करता हूँ एक सब्सक्राइब इसको कॉपी किया और एक सब्सक्राइब अभी देखिए विपसाइट का लिस्ट हमें इसकी विपसाइट के लिस्ट में मुझे इसकी वारेल चाहिए कि इसके अंदर जी विपसाइट का नेम दिया हुआ है और इनकंप्लीट है जैसे कि मैं अगर इसकी यह करता हूं और इसके रैप टेक्स को रिमूव करता हूं यहां से तो आप देखेंगे कि इसमें आपका इंडिया लिस्ट क्या है और इसके आगे पेस्ट करना है इसी काम को मुझे दोहराते रहना है अब यहां पर एक चीज़ दान लिजिए कि अगर मैं इसी काम को बार-बार करूंगा तो मैंनवली मुझे करने में एक दिने में बहुत कोशिश करूंगा तो हजार या पंद्रह सो को कौपी कर पाऊंगा पूरे दिन वर है तो कई दिन लगने वाले हैं इसमें तो यह काम आया तो एक ही बार है बट लिंदी है इसका यूज हमें करना है कि ऐसा कुछ हो कि बी-तिन सेकेंड में हो जाए इसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि बस एक छोटा साफ फॉंक्शन्स क्रियेट कर देता है हाला कि इसके लिए मैं फॉंमुला भी रिएट कर सकता हूं बढ़ अपका साइक फंक्शन क्रियेट कर रहा हूं कि एक मिटेक कुण सा फाइल है कि भूप्ष्ट्री ऐसे में दिखना जाए का आपका भूप्ष्री में कर रहे हूं कि और तो नहीं कर रहे हूं क्योंकि function call वोने में दिक्कत होता है फ्रॉप function उर्ल एंजरी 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 कि अध्रेस बार सिंपल सा एक लेंगे कोड करता है यह माप की ज़िए छोटा सा गलती में हमेशा करता हूं यहां पर वान होता है जीरो ने तो इसी चीज़ का यूज हम करते हैं वी वी का यूज करते हैं पहला जो काम लिंदी है या रिपिटेड है तो यह सबसे प्रॉल्लम हमारे पास आती है तो हमें अनुवाल नगाने हमें दिक्कत होती है कि इस काम को हम एक्सल के जरीए करें या वी वी के जरीए तो एक तरीका यहां है कि आप वी वी के जरीए कर सकते हैं पर दूसरा तरीका होता है एक्सल के जरीए तो आप उसकी यूज़ेस के ऊपर टिपिन कर सकते हैं जैसे कि अगर ऐसा कोई फाइल है जिसके ऊपर जिसको फाइल को हमें कई सारे जगवापी शेयर करना होता है पब्लिकली मालो फाइल को 10-20 जगवापे हमें शेयर करना है ऐसे फाइल के ऊपर हम वीविय कोड नहीं लगाते हैं क्यों क्योंकि हमरा एक्सल के अंदर में बाई रिफोल्ड हमरा वीविय प्रोग्रामिंग डिसेबल विट नोटिफिकेशन होता है मतलब कि मैंने किसी को फाइल बिजा अगर उसके सिस्टम में वीविय माइक्रो अनेवल नहीं है जैसे वो फाइल को खोलेगा खोलते ही उसको पॉप अप दिखाएगा माइक्रो सिक्रूटी अनेवल करने का अब जो लोग वीविय से फैमलर इसको समझते हैं वो तो अनेवल कर देंगी वो जान गए कि हाँ इस फाइल के अंदर में वीविय प्रकामिंग लगा हुआ है अनेवल कर लो ते परफॉर्म करेगा अब जो वीविय नहीं है वो आपक फाइल जो की publicly share हो रही है उस पे micro use करने से बचे अवाइड करें अगर बहुत जोरी हो कि नहीं micro use करना ही पड़ेगा तो उस case में आप इस्तमाल किजिए बढ़ना मत किजिए इसका ध्यान देखिएगा तो उसके बाद इसका यूज हम लोग करते हैं इस चीज को समझते हैं फिर यूज करते हैं इसके बाद अगर हम बात करें वीवे माइक प्रोग्रामिंग के परिप्रेशन की तो सबसे पहले आपका फाइल यह होना चाहिए कि माइक्रो अनेवल वर्क बुक में सेव होना चाहिए कि हाँ पुछिए कि पापा पापा कि कि दुवारा बोलें ने क्या बोलना हाँ हाँ जरूर क्यों नहीं कि अ हाँ अधिकले हलो हलो आयब बनिषर झाल झाल के चलिए आगे बरते हैं इसपित के जान आगे बरते हैं अगला जो टॉपिक हम आता है वीव ही त्विन कुल क्या ट्रदि चाहिए तो इसकी करें शबसे पहले आगर आ शीखना चाहते है तो इस ध्यान रखिएगा आपके पास फ्राक्ट्रिस इसके चालत. उसके बाद हम बात करते हैं कि फाइलों के साथ क्याना सबसे पहले आप VVA code यूज करने से पहले आप फाइल को सेव करें माइक्रो अनेबल वर्कबूक में में पास काफी कॉल्स आते हैं कि सर्फ मैंने माइक्रो बनाया मेरा फाइल ओपन नहीं हो रहा है यह होता है माइक्रो तो कभी भी इस फाइल कोई सब्सक्राइब करेंगे माइक्रो अनेबल वर्कबूक लेकि ऐसी प्रॉस्मिलिटी है कि जल्दिवाजी में सेव करते समय आप से भूल हो जाए और आप गलती से वर्कबूक में सेव करें ऐसा कई बार मेरे साथ भी हुआ है कि हम दो घंटे त्री घंटे बढ़के एक प्रोग्राम को पर सॉल्व कियें और गलती से सेव हो गई एक्सल वर्क्बुक में और सारी प्रोग्राम हमारी डिलीट होगे फिर से कोड करना पड़ा तो इस से बचने के लिए आप क्या करें फाइल की ओप्सन में जाएं और फाइल की अनेवल वर्क बूक स्टेट आपको गलती से सेव करेंगे और डिफॉल्ट आपका वही रहागा जिसने कि मेरा डिफॉल्ट वही रहता है दिफॉल्ट यह रहता है अब इस पर आगे बात करते हैं कि और एक रिक्वेस्ट है अभी दो में मीटिंग इंड हो जाएगी तो उसी पर्सेसे आपने जौइन किया था दुबारा जॉइन कर लिजिएगा दुबारा जौइन कर लेजिएगा उसी पर्सेस से उसी आई जी से तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि और क्या प्रिप्रिक्शन करनी होगी डेवलपर टाइब आपको होना चाहिए अगर डेवलपर टाइब नहीं है तो आप Excel आप्शन में जाए और यहाँ कस्टमाईज रिवन में डेवलपर टाइब यहाँ डेवलपर टाइब इसका ध्यान रखेंगे आप उसके बाद आप माइक्रो सिक्रिटी को अनेवल करें जिसके जिक्र में आपको किया है तो माइक्रो सिक्रिटी अनेवल करने जाएब बता दूंँ आपको कि माइक्रो सॉफ्ट इसको डिसेवल क्यों रखता है रीजन है कि माइक्रो को रूप में कई सारे वाइरस आने के चांसेज हैं तो अगर आप इसको अनेवल लगते हैं तो बाहर से आने वाले किसी फाइल पे अन्नोन वर्सल की फाइल को ओपन करने से पहले इसका ध्यान रखे क्योंकि नहीं वाइरस तो आपके सिस्टम में नहीं डाउनलोड हो गया है ओके चलिए यह होगी हमारी माइक्रो सेक्रोटी एलेवल करने के बाद तो माइक्रो से लेटेड कोई कोश्चन्स हैं आपके पास इसकी त्यूरिकल पार से लेटेड तो आप लोग पूस सकते हैं नहीं है तो चले आगे बढ़ते हैं हाँ बुलिए अगर वायरेस सिस्टम में आया है तो तो अपना काम करेगा ना अब को ना वायरेस तो नहीं के साथ बात पता चलेगा हाँ और अजया है जैसे कि मैंने यहां वण पे क्लिक किया तो यहां पे क्लिक करने का कोड है और कोड उसने कनवर्ट कर लिका मैं यहां पर लिखाहन गानें तो यह जो प्लिकल रिकैंट दाल दिया मान लिजे की city मान लिजी इसके डाल दिया मैं मान लिजे मैं दाल देता हूं location city और location जो type किया हमने इस type करने का एक code VVV ने जन्नेट किया अगर मैं इसको edit micro पर जाओ तो यहां पर देख सकते हैं तो जिससे हम A1 पर click किये इसने code लिख दिया range A1.select और हमने city लिखा तो city लिख दिया range दिया location लिख दिया अगर हम normally coding करेंगे तो भी हम ऐसे ही करेंगे अगर मान लिजे इसी काम को मुझे अपने code भी लिख रहा खुछ से code करना हो तो मैं भी यह लिखूँगा कि range A1.select और यहां selection.value equal to city आपके code में उपर दी गई code में तो difference है आपने selection.value दिया है वहां active set.formula दिया है तो जैसे कि हम एक ही चीज को कई तरह से बोलते हैं तो यहां भी वही बात होता है कुछा चीज जब recording macro करता है तो अपनी पूरी official language को follow करता है जी हां official language को follow करता है अज़ा किसी ने बेप के मावन का रखा है तो प्लीज off कर ले मैं बारबारी चीज को बोल लाँ कि बेप के मावन कर ले जब official macro जब हम यूज करते हैं जब micro code करता है तो official language करता है जैसे मान लीजिए कि आपको boss से चुट्टी लेनी हो तो अगर आपको लिखित में देना है तो आप लिखित में से एक पेपर पे लिखेंगे कि boss कल चुट्टी चाहिए कल मैं नहीं आऊंगा ऐसा तो लिख सकते हैं हम एक प्रॉपर प्लैटफॉर्म को एक प्रफॉर्मा को फॉलो करेंगे और दूसरी चीज होती है लेकि यही चीज को अगर मुझे बहुत से मौकिक उसे बोला है बस मैं कल नहीं आऊंगा जस बोल के आना है तो उनका स्रीमान महोद है सब्जेक्ट भी से तो बोलूंगा को प्रॉडी बोलकी चलाओंगा सेम जीज होता है वह लिखते हैं को अपने जरूरत की हिसाब से लिखते हैं और जब रिकॉड होता है तो पूरी अफिसल लैंगबेच को इसको को उड़ वहाब करता है तो हम प्रोगामिंग सीखे क्यों है जो मिले पास ओल्लेडी कोड करने के लिए टूल से लवल है तो फिर हम प्रोगामिंग क्यों सीखें तो इस चीज को जान लेजिए कि कि रिकॉर्डिंग माक्रोग कि एक लिमिटेशन है यह समझे कि मैं परसेंटेज निकालूं कि दस परसेंट तक ही इफेक्टीव है नब्य परसेंट आपका सिमावाद इसके आपकी कनेक्टिवीटी हो गया कंडिशन हो गया लूपिंग हो गया इस चीजे डायनमिक नहीं होता है तो फिर इसका यूज क्या होगा इसके दो यूज है पहला लर्निंग पपस जैसे आप लोग नए हैं सीखने चाहरे है अब मालेजे आपने यह चीज बूल गया है कि भाई यहां पेस्ट स्पेसल करने का कोट क्या है तो आप क्या करेंगे आप यहां से रिकॉर्डिंग स अब इसको करते ही आप देखेंगे अगर्श दिखाता हूँ के तो पेस्पेसल करने का कोड अरह कि आप अपने प्रोजेक्ट में अपने मांकरो में अपने रिपोर्ट अक्रों मारे प्रोजेक्ट में इसका यूज कर सकती है कि कि शुरुवाती दौर में आपको सब चीज का कोड याद नहीं होगा तो वहां पर रिकॉर्डिंग माइक्रो बहुत अच्छा हेल्प कर सकता है यह चीज समझ में आगया होगा कि रिकॉर्डिंग माइक्रो की मदद से हम सीखते समय कि अपने फीचर्स जिसकी कोड हमें पता नहीं है लेकि वह अप्लाई करना है ऐसे चीजों का कोड हम लिख सकते हैं अब दूसरा इसमें आता है कि अगर माल इजी एक्सल सीख लेंगे फिर तो इसका यूज नहीं है जैसे मैं भी ये सीख चुका हूँ मुझा आता है तो क्का क्या मैं रिकॉर्डि माइक्रों इटेर नहीं करते। जी हां सीखने के बाद भी यूज करते हैं चलिए एक एक्जामपल पारielle ंग आप्लाइं माइक्रों ट्रेर को कॉले एो हम यहां ओपन जाते हैं एक प्रोग्राम को ओपन करते हैं कोई डेटा को ओपन करते हैं चलिए डेटा को ओपन करते हैं हो गया हाँ अचलिए डेटा अचलिए अचलिए देटा अचलिए अचलिए और निव सीट पे मैं इसको टेस्ट अचलिए अचलिए वालो करते हैं और बाकी फाइल हम बंद कर देदें ताकि अचलिवीजन ना हो मातर बंद कर दो कि अचलिए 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 और इस कर सकते हैं मन्तली इसकाज चेशन रुपे का सपास पास अचलिए को कि ए अहां मेरे बास अभी कि मंथली अपने आप यहां पी हमारे पास एक देटा मुझे क्या करना होता है जिसे कि आप देख रहे हैं में काम करता हूं यहां पर मंथ एड करता हूं हुआ ही दाएगा फिल्टर्म तो मैं हाँ ते मंत आट हुआ है कि कीवोर्ट न दग रहा है कि इस वारे में में भी रेसरव जदा नहीं किया हूं कि तो कि मैं चार मिनसी यूज रहा हूं चलिए इसे बहुत साथ है इसे एक्स लुक अब है एक्स मैच है आई एक्स है इससे इफ्स है इसे बहुत सारी फीचर्स है तो अभी जैसे मैं का चाहता हूं कि मेरे पास डेटा है डंप डेटा है तो मेरे पास रिक्वेस्ट आते हैं कि मैं पास डिफर्ण डिफर्ण लोगों से रिक्वेस्ट आता है वो बोलता है कि सर प्लीज मुझे मांथ का लेटा एक मांचका डेटा दे दुग्वाब ठीशिए तोंको मैं पूरा देटा निभीजना है वह में जो डेटा मांगेंगे है वा भी देंः मैं एक वर रिकॉर्डिंग मैक्रो को ओन कर देता हूं लिए क्या करना होता है कि मुझे इस में इस hisfan इसरी ब़ेसे चाहिं जया हएं को सुलिटर करना हो और इस पुरे डेटा को स्लेक्ट करता हां और यहां दिखिए कि recording macro में कभी भी selection mouse से मत किजेगा, control shift से किजेगा, control shift से. उसके बाद इसको copy करने से पहले मैं control G और यहाँ special पे जाओंगा, और यहाँ पे हम visual sales only select करेंगे, जी हाँ, visual sales only, और फिर इसको copy करेंगे. कॉपी करने के बाद हम इसको एक नए सीट पे पेस करेंगे, यहाँ नए सीट, अब देखिए मेरे पास already सीट 2, सीट 3 है, फिर भी मैं इस सीट को नए लूँगा, मैं एक नए सीट को add करूँगा, यहाँ से. एक नए सीट एड करूँगा, फिर इसको यहाँ से पेस्ट करूँगा, पेस्ट करने के पास सीट का name चेंज कर रहा हूँ, मैं इसको कर रहा हूँ, जैन, और फिर इस फाइल इसको मुझे बाहर निकालना है, क्योंकि मुझे mail कोई particular सीट तो mail नहीं कर सकता, मुझे attach तो भी एक new book, एक डिया file and ok, और फिर इसको save करेंगे, और यहाँ location, select करेंगे काकी location कहाँ चाहिए, तो मैं यहाँ desktop की MF में data में जाता हूँ, और इसका नाम jam, और इसका type जो है, मैं select कर लेता हूँ, Excel workbook, और इसको save कर लेता हूँ, और फिर फाइल को close कर लेता हूँ, फिर यहाँ पर वापस आता हूँ, अभी code में, यहाँ पर हमने code run कर दिया, अभी code work नहीं करेगा, क्यों work नहीं करेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी दिक्कत है, क्योंकि यह dynamic नहीं है, तो इस code के अंदर फूरी बहुत change करेंगे, तो हम इसको dynamic कर सकते हैं, चलिए, edit करते हैं, तो f1.select, रही है, range a1 से भी 32, अब यहाँ पर दिक्कत है, अब 32 हो सकता है कि 35, हो सकता है कि 300, 500, 1000, या कम जादा हो सकता है, तो आपने देखा था, कि मैं सिर्फ a1 पर click किया था, और हम filter apply कर दिये थे कोई range नहीं थी, select किया, तो यहाँ भी हम a1 से ही अपना filter apply कर सकते हैं, तो बाकी code को मैं delete कर दिया, उसके बाद a1 को select किया, selection and down special copy, seat active होगा, paste हुआ, seat4.select, एक रलत है, क्योंकि ज़ूरी नहीं है कि हर बार seat4 ही add हो, seat5, seat6 हो जाए, add हो जबता है, तो यहाँ आप देख र केस्ट है, तो seat4 के जगाँ पे हम active seat डाल देख गया, क्योंकि जो seat add होता है, वही हमारा activate होता है, seat and select, अब यह जो आपका है, यह सरा हटा दीजी, यहां से, तो दिक्कत नहीं है, हल्तु कोड है, और jan.copy, अब कोपी के जगाँ पे मैं move कर देता हूं, और jan नहीं, तो कि active seat होना चाहिए, यहां पर, active seat ले जाता हूं, active.move, अब यह directory कुछ जोड़ी नहीं है, इसको खटा दीजी, और यह active file.save as, जिसे move करेगा, तो एक नई file add होगी, और उसी में code हमारा data हमारा copy-paste हो जाएगा, क्योंकि active seat.move का काम यही है, कि seat को एक नई file में move कर दे window.close हो गया, और इसी, seat 1 हमारा select हो गया, code हमारा perfectly work करेगा, लेकिन यह हमेशा अपरेल का ही data देगा, मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस macro का run करूँ, तो मुझसे आपको कौन सा code चाहिए, जो code हम यहां डालें, उसी का macro show करें, ठीक है, तो कैसे करेंगे इसको? हाँ, सही बड़ा सही. तो यहां उपर में इंपूब बक्स डालेंगे, लेकि उससे पहले मालिज़े मैं यहां पर M लेता हूँ कि M equal to input box और यहां डालेंगे enter month और इसको close रहता है. अब M क्या है? देखिए input box क्या करेगा? एक pop-up देगा जिसमें आप कुछ टाइप कर सकते हैं. तो टाइप कीए value को store करेगा M के ऊपर. एक क्या है? अगर टेक्निकली बोले तो एक variable है, data temporary data saving location है. या पिर हम सीधी बास हमें समझा है, जो आप mathematics का solve करते थे, तो xy100 लेते थे न, xyz abcd लेते थे, वह ही xy8 abcd है. जैसे कि माल लिजिए, कि अगर आपको x equal to 100, जहां जहां 100 की दूरत होत ही थी, वहां पर हम xyz करते थे. उसी तरह से m equal to input box डाल दिया, अब input box में जो भी value डलेगी, वह m के equal हो जाएगी, और जहां-जहां value की जरूत पर देगी, वहां-वहां m को ले लेंगे. जैसे कि यहां, अप्रेल के जगा पे हम m का इस्तमाल करेंगे. और यहां पे भी m का यूज करेंगे, और यहां जैन का जगा पे m होगा, लेकिन am हम ऐसे देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि फिर यह m.xlist का, m का ही save कर देगा, mp जो value store है, उसके नाम से save नहीं करेगा. तो इसको हम लोग थुरा सा, पॉनकरानेट के साथ, merge करना होगा, इस तरह से. अब मेरा यह perfectly work करेगा, एक बाद try भी कर लेते हैं, तो हम यह माइक्रो पे आते हैं, और इसको run करते हैं, तो मैंने हाँ पे जून दिया, अब मैं अपने location पर जाओंगा, देखेंगे कि जून नाम का फाइल की रिएक्टेट है, तो मैंने बीजी के ओपन होगा, इससे data में न, add, हमने इस एक्जामपल यह दिया कि आगे चल कि जब आप recording मैको का यूज करते हैं, बड़े बड़े प्रोगाम को लिखने में इससे फैदा क्या हुआ कि हमें इतना सब्सक्रा लाइन कोड करने की जरूरत नहीं पड़े, हमने बस कुछ कोड को delete, कुछ कोड को add, कुछ कोड को modify कर दिया और हमारा automation create हो गया, इसका यूज हम जरूर करते हैं, इसके दो फैदा होता है, पहला फैदा होता है कि कोड लिखते समय जो add होता है या पे spelling mistake होता है, और नहीं होता है, दूसरा मेनाद करने के जोधनी बढ़ती है, ठीक है सर्थ, तो recording macro का use हम इन चीज़ों के लिए करते हैं, तो recording macro को trigger करने का, तो run कैसे करेंगे, तो इसको run करने का दो तीन तरीके हैं, पहला तरीका है कि आप macros में जाए और यहां से trigger कर दें, दूसरा तरीका है कि आप option पे जाए और इसका shortcut create कर दें, वो shortcut create करते से में ध्यान नगीगा है, वो shortcut किसी को allowed पहले से नहों, मैंने कि जैसे control c, तो copy करने का allowed है तो तिक्कत भी जाएगी, तो ऐसे cases में, ऐसे sort कर अप्लाई कर जैसे control shift q, किसी को allowed नहीं है, तो ऐसे sort कर run कर सकते हैं, अगली बाद जैसे में control shift q करूँगा, यह मेरा macro automatically run हो जाएगा, हाँ, लूप लगा सकते हैं, तो आगे और इसको और जदा लूप बगरा जो है, इसके लिए recording macro health नहीं करेगा, उसके बाद अगर मुझे macro button से run करनी है, तो यहाँ पर developer time में insert का option है, इसमें दो बटन से एक आपका आता है form control, आप form control को जैसे design करते हैं, तो यह आप से पूछता है, assign macro, आप macro assign कर दीजिए, and ok कर दीजिए, अब जैसे इस पर click करूँगा, मेरा macro run हो जाएगा, दूसरा इसमें आता है, कि अगर मैं आपने यहाँ से command button लिया है, तो command button ड्रैग करने के बाद इस पर आपको code करना पड़ेगा, कैसे code करेंगे, ज़स इस पर double click करें, और यहाँ पर ज़स उस macro का name लिख दे, आपका macro run हो जाएगा, लेकिन आप चाहते कि नहीं, मुझे तो आपसा stylist चाहिए, मैं कोई picture या कोई button खुछ से insert करना चाहता हूँ, कोई graph, तो आप उससे मैं shapes माल लिजिए, हमने shapes A ले लिया, और फिर मैं यहाँ से design किया, और इसमें मैं run ली देता हूँ, तो आपसा खुशूरत बना देता हूँ, अब मैं चाहता हूँ कि इस पर run click करूँ, तो इसके उपर right click, इसके उपर आपको right click कीजिए, assign macro, और फिर अपना micro assign कर दिए, यह था micro को run करने का option, तो हमने micro का दूसरा chapter खतम कर लिया, जो कि है हमारा recording macro and edit quotes in the recording macro, अब तीसरा macro आता है, declaration of the micro, कि micro declare कैसे करेंगा, चलिए, start करते हूँ session को भी, तो जैसे माल लिजिए कि यहां हमारे पास developer tab में हमने, हमारे पास visual basic होता है, अगर developer tab नहीं है, तो भी आप alt f 11 करके ला सकते हो, इसको हम लोग बोलते है, visual basic editor, जहां से हम अपने macro को handle करते हैं, तो जब यहां प्रगाम खुलेंगे तो उसको इस तरह के window आएगी, तो इसमें दो-तीन चीज होड़ी है, यह आपका होता है code area, जहां के हम code करते हैं, यह आपका होता है project explorer, यह अगर नहीं है, तो यहां क्लिक कीजिए, या इसका shortcut होता है, shortcut होता है control R, या फिर आप view में जाके भी project explorer पे click कर सकते हैं, दूसरा इसके नीचे होता है property बाप, अगर यह महीं है, तो आप यहां property window से इसका shortcut F4 है, उससे ला सकते हो, या फिर view में जाके यहां पे property पे click कर सकते हो, code करने के लिए, अब यहां पे explore में देखेंगे, कि जितने भी आपके पास micro file open होंगे, सारो फाइलों का list यहां पे दिखेगा, और हर file का seat name दिखेगा, अब coding कहां करना है, तो हम seat 1 पे double click करके भी code कर सकते हैं, या seat 2 पे भी click करके कर सकते हैं, लेकिन दिक्कत है कि इस पे अगर आप code करते हैं, तो दिक्कत है होगा, कि आपका micro जो है, एक seat से दूसरे seat का reference लेने में, बहुत सदा, बहुत जदा दिक्कत करेगा, error देगा, इसलिए, हम यहां पे code नहीं करते हैं, यहां पे कौन सा code होती है, तो seat पे double click, या workbook पे double click करके, हम event macro, जैसे यहां पे देखे, click, click का इस्तमाल होता है, यह click करने में, micro 1 ओपन हो जाएगा, हम code करते हैं, modules पे, तो modules कहां से insert होता है, insert, यहां insert में, insert modules, modules में insert करने से क्या होता है, कि आपका जो macro है, यह macro आपके, इसी workbook में save होता है, अब यहां पे एक चीज़ और theoretical part समझने की जरुरत है, type of the macro, कि आखिर, macro का type क्या होता है, चलिए, इसको समझते हैं, यह macro दो तरह का होता है, एक होता है हमारा public macro, अब ही जो हमने recording किया, यह हम generally rules में जाके, यह कर देते हैं, code कर देते हैं, वो हमारा public macro होता है, क्यों, क्योंकि यह coding है, यह इसी file के साथ, book file के साथ ही save होता है, और जहां जहां यह book file जाएगा, हर जगा, यह macro programming perform करेगा, जैसे मैंने file अगर Mr.Beer Singh को बेज दिया, तो Mr.Beer Singh इस file को access कर सकते हैं, और इस पे, इसकी coding को use कर सकते हैं, साथ ही, यह file जहां जहां हमारा, जब file को मैंने open कर लिया, और मैं जितना भी file खोला हूँ, हर file पे, इसको micro में जाके run कर सकता हूँ, हर file देखे, बसरते, एक book 5 हमारा open होना चाहिए, इसको हम लोग public micro कहते हैं, अब यहां पे एक दिक्कत आती है, कि अगर आप कुछ ऐसा कूर बनाना चाहते हैं, जो Excel का एक command की तरह, जैसे कि आपका pivot है, जैसे कि आपका conditional formatting है, जो कि application का part है, और हर file में, नया पुराना file में जो already होता है, जैसे करें, तो उस case में, यहां पे हम क्या करेंगे, उस case में, हम public micro ने, personal micro करेंगे, record करते हैं, हम यहां से personal micro ली देंगे, तो personal micro से क्या होगा, कि यह आपके office इस library में जाके, सारी code वाली information को save करेंगे, और जैसे आपके इसी दूसरी file open करेंगे, उसके हर file के micro list में, यह micro आपके प्रस होता रहेगा, तो करता रहेगा, मतलब यह कोई ऐसा option बना चाहते हैं, जो file का part बन जाए, तो आप personal micro का use कर सकते हो, तीसरा आता है, event micro, अब चाहते हैं कि मेरी किसी एक action पे मेरा micro run हो जाए, जैसे कि मैं चाहता हूँ कहीं पर double click करूँ, तो double click करते ही मेरा micro run हो जाए, उस case में हम event micro programming का use करते हैं, जी हा, event micro programming का, तो अब वापस आते है topic में, कि हम यहाँ फूल करते हैं, जैसे मैं डबल क्लिक करूँ, मेरा macro run हो जाए, तो यहाँ पर आप देखिए, आप देखिए, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से मैं लोकेशन सेलेक किया, और मैं चाहता हूँ कि मेरा file, जैसे मैं double click करूँ, मेरा macro run हो जाए, तो यहाँ पर आप देखिए, विफोर double click, और वस उस macro का नाम लिख दीजी आप, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं, जैसे कि आप अगर कोई macro खुछ से बना चाहते हैं, आप एक module insert किया, उसमें गये, और यहाँ पर मैं sub लिखू, या पब्लिक sub लिखू, दोने बात बराबर होता है, यहाँ पर macro का नाम, उसकी test, और bracket को open किया, अब जो भी हमें programming लिखनी है, हमें इन दोनों के बीच में लिखना होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी हमें programming लिखनी होगी, हमें इन दोनों के बीच में ही लिखना होगा, अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान विज़िवने बात है, कि जब आप आप code कर लेत है तो वो माइक्रो लिस्ट आपके देख़े इसमें आ जाएगा टेस्ट आ गया लेकिन माइक को नाम देने से पर ध्यान रिखेगा कि आप एक ही नाम दो माज़ा को नहीं दे सकते हैं या फिर आप यहां पर माज़ा के अंदर सिर्फ underscore आप दे सकते हैं, आप नहीं दे सकते हैं, नहीं दे सकते हैं, नहीं दे सकते हैं, यह special character कोई नहीं, underscore के अलावा, उसके अलावा, आप 3 digit का अलफा नुमेरिक ने दे से राज 1, एक गलत, क्यों गलत है, क्योंकि जैसे आप run करने जाएंगे, running नहीं करने देगा, यह राज 1 पर जैसी क्लिक करेंगे, यह राज 1 नाम का reference पर आ जाएगा, तो आपका जो seat है, ती डिजिट अलफा नुमेरिक नहीं होता है, यह एक सेप्टी तक होता है, तो तीन character and numbers को आप लिखने से avoid करें, 4 character लिख सकते हैं, इसका ध्यान आप रखेंगे, अब बात करते हैं, कि micro हम लिखेंगे गया, तो एक से ध्यान रिखेगा, जब भी आप micro लिखते हैं, तो mainly हमारा 4 code ही सबसे पहले आता है, पहला आता है application, पहले बात यहां पर application, work, books, तिसरा होता है हमारा seats, चोत्रा होता है, तो mainly 4 होते हैं, mainly 4 हमारे यह होते हैं, चार object होते हैं, यह हम बोल सकते हैं, जैसे कि कोई sentence के लिए part of speech होता है, noun, pronoun, adverb, adjective, और सारी सी होते हैं, यह पार्ट होते हैं, तो यह आपके चार mainly nouns समझे, कि हम code में कुछ भी करेंगे तो चार में से start करेंगे, जैसे मारे मुझे एक workbook add करना है, तो हम लिखेंगे workbooks.add, अगर मुझे मारे मुझे एक seat add करनी है, तो लिखेंगे seats add, मारे मुझे मुझे range पर जाना है, तो लिखेंगे range a1. तो अब यहां पर यह आता है कि आखिर हम कैसे decide करेंगे कि हमारे workbook.add होगा, या worksheet.add होगा, या range a1.add होगा, How can decide? तो इसके लिए आपका algorithm भी बार करता है, हमने workbook add क्यों किया, क्योंकि हमारे पास 4 object है, workbook हम तब call करते हैं जब उसके ऊपर, workbook के ऊपर हमारा जो code होता है, हमारा जो काम हम करना चाहते है, वो workbook effect कर रहा है, तो workbook का code से start करेंगे, अगर हमारा seat, आपकी seat से effected चीज है, तो seat और range affected the range, या applications हैं कि आप display alert को remove करना चाहते हैं, ऐसे चीज़े में हम application का इस्तिमाल करते हैं, तो applications, workbook, sheets, range, चार main object हैं और इसी को use करते हैं, और code लिखने का simple तरीका होता है, आपका object and action, कहां पी क्या करना है, या फिर object, object की details या address करेंगे, और action, यसे में जब फाइल को save करना है, तो file save करने के लिए होता है workbooks, object हो गया, कौन सा object, आप यहां define करेंगे, hit extension, उसके बाद save as, और कहां पे save करना है उसका path, और ध्यान रखेंगे, हमेशा coding खाया तो caps letter में या small letter में करेंगे, उसे क्या होगा देखिए, मैं यहां पर workbook में spelling mistake कर दिया, तो मैं w बरा नहीं हुआ, जैसे मैं spelling को correct करूंगा, आप देखेंगे कि मैं w बरा हो गया, इसका मतलब एक code हमारा सही है, तो small letter में लिखने से फाइदा क्या होता है, कि आपका उस object का पहला letter अपर में हो जाता है, जिससे हमें अंदाजा लग जाता है कि यह जो है हमारा, code जो है हमारा correct है, यह है सर, तो मेरे साब से आज के लिए इतना ही, अगली हम classes में हम जो है, इससे आगे क्यों चीजों पर discuss करेंगे सर, programming की, तो आज की class में हम बात करेंगे VUVA Micro Programming की और VUVA Micro Programming में हम discuss करने जा रहे हैं सबसे पहले, data types से हमें start करेंगे, क्योंकि इस batch में कई साथ बैचों का mix-up है, तो सबसे पहले हम data type के बारे में discuss करेंगे, और उसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे दिरे दिरे, और classes तुरी सी लंबी चलेगी, तो अधीज आप अपना patience बनाय रखेंगे, तो recording नहीं हो रहा है? recording की permission मैंने दे दी आप लोगो, ऐसे recording मैं कर रहा हूं YouTube पे भी जा रही है, recording के लिए परसान मत हो YouTube से मिल जाएगे आपको, अगर चैनल से स्क्राइब किया होगा तो नोटिफिकेशन आ जाएगा, अगर चैनल में स्क्राइब किया होगा, तो फिर IPT इंडिया सर्च करके देख लिजिएगा, तो सबसे पहले हम बात करते हैं आज, Excel VVA Micro Programming में data types की, अगर चैनल से स्टार्ट करते हैं, और मैं पहले बता दूँ कि, मीटिंग र 45 मिनट पे मीटिंग वापस रियस्टार्ट होगा, तो आपस आप उसी पॉस्से से जॉइन किजिएगा, जिस पॉस्से आपने जॉइन इससे पहले किया था, जुइन के बात करने जा रहे हैं, डेटा टाइप्स क्या यूज होता है चलिए आज की सेशन में लोगों के साथ डिसकर्स करते हैं, आप लिए माइक को म्यूट करने, माइक को मूट करें, आप क्लास से बाहर हो जाएंगे, मुलगा तो मुला नहीं सकता मैं, हम बात करने जा रहे हैं, वीव ये माइक्रो पावर प्रगामिंग की, और इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले डेटा टाइप्स की, डेटा टाइप्स की आप इंटरनेट भी देखते होंगे, कि DIM, RNG, Integer, Long इसे ऐसे डिफाइन होता है, ताकि होता क्या है, चलिए आज की इस क्लास हम इसी से शुरू करते हैं, उसके बाद हम इसकी Conditions, Logic, Loops इसके बारे में आगे की तरह बढ़ेंगे, एक Action File हम उपन करते हैं, और में पास Office 365 है, अस उपन है नहीं करता है, तो जब हम VVA Macro Programming यूज करते हैं, तो हम variables इस्तमाल करते हैं, मैं मुरूस में जाकर आप बताता हूं, कि हम देते हैं यहां पर ब्राबर देते हैं कि DIM, आपके होता क्या है, इसकी जरूरत के उपरती है, तो इसीज को जाने है, कि हम अगर मांगे कोई भी calculation हो, जैसे हमने आप 50 plus 60, 30 किया, तो 50 plus 30 का result कहां पर store होगा, तो इसको result को store करने के लिए, हमें एक location की जरूरत बढ़ती है, जैसे कि A1.value हमने किया, एक्वल टू ए कर दिया, तो यहां भी आप जब इसको run करेंगे हम, तो आप देखेंगे कि A1 के उपर 80 टाइप कर दिया, लेकि प्रॉलम क्या होती है कि हर पार A1 नहीं होता है, क्योंकि हो सकता है A1 में पहले से कोई value हो, यूज होता हो, तो मैं Excel की किसी भी range को इस्तमाल नहीं करना चाहता हूं, हम DB programming में ते इस case में हम लोग एक variable लेते, जैसे कि मैं लेते हैं यहां पर M, इस्तमाल कर लिया, तो यहां पर हमने M इस्तमाल कर लिया, अब मुझे कहें भी M के मैसे, इसी 80 के परेगी, जैसे कि मैंने message box में लाल दिया, तो वहां पर हम वापस M को ले लेंगे, अब इसको हम play करेंगे, तो यह M हमारा आ जाए, इसका एक हो गया, और दूसरा कि अगर हमें calculation में एक हीर value को कई जगह भी यूज करना हो, और वह value हम input से लेना चाहते हैं, या calculation करना चाहते हैं, तो वहां पर हम value की इस्तमाल करते हैं, जैसे कि for example, कि हमने यहां पर दिखाट B equal to, हमने यहां पर इक्राल दिया, input box, और box में हमने बोल यहां पर दाल दिया, कि enter, lead, अब ऐसा करने सिख्या हो गया, कि अब यहां रन होगा, तो input box में एक date डालने की बात होगी, यहां पर जो भी हम date डालेंगे, और store हो जाएगा किसकी उपर? D के उपर. मुझे जैसे माली चाहिए, मुझे मंद चाहिए, तो जैसे MSG box, यहां पर बोल दिया, कि month, मंद में हमने बोल दिया, D, ऐसे MSG box, मुझे year करना है, यहां पर हमने year select किया, year में लाल दिया, मुझे करना है MSG box, यहां पर date, और date के अंदर में डाल दिया, तो आपने देखा कि एक D, तीन से तीन लाइन को value supply करना है, पगम play करेंगे, तो यहां से मुझे एक बार date कुछेगा, हमने date डाल दिया, यहां पर जैसे ok करेंगे, देखे 1, वज़ार 20, वहां आ रहा है, तो तीन जगर supply करना है, तो तीन अलग-अलग input डालने के मुझे जरुवत नहीं पड़ी, तो message box इसकी रिकिया जाता है, अब बात होती है, कि हम long integer एक कब लेंगे, कहां लेंगे, कैसे define करेंगे, कि हमें इसका use कहां करना है, तो उस case में हम इस्तमाल करेंगे, अपने list of इसकी, तो यहां पर सबसे पहला होता है, variables के list की बात करेंगे, यह हमारा byte, byte मतलब कि बी के उपर आप, 0 से लेकर 255 तक की value ले सकते हो, बिना किसी decimals को, और बिना किसी negative value की है, तो इसमें आप negative value नहीं डा सकते हैं, इसकी एक limitations है, अब यहां पर अगर हम बात करें, कि integer कबनी जाती है, तो dim r as a integer हम रिपिया, और यहां r equal to minus 32,000 something से, plus 32,000 something हम डाल सकते हैं इस पर, लेकि ab decimals को receive नहीं करता है, जी हां decimal सुनी होता है, फिर अगरा आता है कि dim l as a long, क्योंकि 32,000 से उपर की value डालनी होगी, तो long इस्तमाल करेंगे और यहां l equal to, यहां पर अपनी मोटी से value डाल सकते हैं, लेकिन यहां रखिएगा, यह भी आपका decimals accept नहीं करता है, long भी आपका decimals accept नहीं करता है, तो यहां पर अगले value आती है d as a double, double क्या करता है, कि d equal to, आप इसमें decimals भी रख सकते हैं, और इसे उपर की value भी रख सकते हैं, यह सबसे बड़ी value रख सकते हैं, अगला आता है dt as a date, इसमें आप कोई भी date वाली value डालेंगे, किस भी format में डालेंगे तो वो date में convert कर देगा, इसके बाद अगला आता है, जैसे कि dim as a string, इसमें string की value आल सकते हैं, कोई भी न क्यार्टिकली value जैसे data भी हो, text भी हो, जैसे डामा चाहें, उसमें आप आल सकते हैं, इसके बाद अगली value आती है, dim as a boolear, तो अब यह question आप लोग पूछ रहे होंगे, कि ऐसा क्यों कर रहे हैं मतलब हम, मैं अभी थोड़ जैसे सब बताता हो आपको, फिर यहां पर अगला आता है, V as a variant, अब variant क्या करता है, अगर कोई number डाला तो long हो जाएगा, जदा number है तो double हो जाएगा, date डाला तो date हो जाएगा, जैसा डालोगे उस तरह से अपने आपको behave करें, तो दूवरा जान लीजिए, यह आपका byte होता है, जिसकी limitation होती है, without decimal, without 0, minus 0 से लेके 255 तक, दूसरा आता होता है, R as a integer, minus 32 से प्लस 32 से बिदाव डेश्मल, long में एक बड़ी मांट की value डाल सकते हैं, 15 डीजिर तक की, लेकिन ओधी बिदाव डेश्मल, as a double में आप डेश्मल, long integer से तरह डाल सकते हैं, और यहाँ, DT as a date यहाँ दिख़ा होगा, और variant आपका all rounder होता है, कि इसमें जो value डालोंगे, उसके according यह बन जाए, यहाँ में question आती है, तो फिर हम variant ही हर जगे इस्तमाल क्यों ने करें? यहाँ कर सकते हैं, लेकि इसके भी कुछ rules हैं, वह समझ दिजिए, प्रिकि जैसे ही DIM मतलब होता है कि आपके hard disk के dimension में भी नाम का data location क्रियेट होगा और उसपे byte long integer as a value store होगा अब question यहाँ पर आता है कि जब भी hard disk में कोई भी event होता है तो उसपे एक space एक space require होता है तो अगर byte लेते हैं तो आपका 2 byte अगर integer लेते हैं तो 4 byte long लेते हैं तो 8 byte double में 16 होता है ऐसे ही date में 8 होता है विलियर में 4 होता है string में minimum आपका 8 byte according to text size लेकिन आपका variance minimum 32 byte को capture require करता है इसकी size को अब पहरा इसमें question ही आता है इसमें तो byte है का फरक परता है मेरे पास तो 8 GB और आपका कोई फर्ट नहीं पड़ेगा लेकिन ध्यामने करते हैं जब भी एक subject आप define करते हैं तो उसका एक होता है माइक्रो की size होती है 255 kg इससे बड़ा macro हुआ तो procedure to large का error आएगा और आपका macro काम करना बंद कर देगा अब यहां पर अगला option आता है कि ठीक है चलिए लेकिन अगर छोटी मुटी macro बनाओ तो कोई फर्ट नहीं पड़ेगा जी हां चोटे मुटे macro के कोई फर्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि आप 10-15 नहीं के macro बनाते हैं उसमें यहां वरियेंटी ले लिए तो कोई दिक्कत नहीं है तो दूसरा यहां पे दूसरा यहां पे जो आता है वाता है convergence की जैसे आपने देखा यहां पे मैं real लिखूंगा तो यहां पे automatic to and false आ जाएगा ऐसा क्यों आया क्योंकि हमने billion का इस्तिमाल किया हुआ एक benefit इस तरह से होता है Convergence जैसे मैं एक macro बनाता हूँ यहां पे subject हमने यहां पे billion यहां पे और यहां पे मैं देता हूँ dim जैसे हमने देखिया L as a long यहां पे मैंने L equal to अगर मैंने कोई decimal दिया तो आप देखेंगे msc box में आप L करते हैं तो यह decimal को round कर देगा round कर दिया अगर आप इसमें अगर long के जगह तो आप variant कर देए तो क्या यह round करेगा नहीं कर राउंड तो फिर आपको round करवाना हो तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा round का function apply करना पड़ेगा जी नहीं long या integer डाला तो आप उसकी value c के according convert हो जाती है अगर 56 है 24 हो जाएगा एक benefit हमारा होता है कि जब भी हम macro के use करते हैं तो हमारा round हो जाता है करने के लिए किसी जगा से input रेने के लिए जब भी कोई function apply करते हैं उन cases में इसका इसका इस्तिमाल होता है अब चलिए अब यहां पे हम कुछ calculation करते हैं calculation यह बहुत असान होता है तो हम mathematical calculation करते हैं VVA के through और उसमें हम डालते हैं message box को MCL के नाम से quarter 1 की sale है यहां पे quarter 2 की sale है और मुझे C पे growth चाहिए मुझे quarter 1 की sale दिख गई quarter 2 का sale दिख रहा आपको अब मुझे इसमे growth चाहिए तो growth कैसे बहेंगा यहां पे जैसे की 25 26 25 होगे है mathematics calculation के according अब मैं यहां पे क्या करता हूँ कि यहां लिखता हूँ कि दिम quarter 1 quarter 1 comma quarter 2 एक साथ हम 2 variable इस तरह से define कर सकते है as a long यहां पे dim यहां पे growth as a double double क्यों किया मैं बताता हूँ तो यहां पे होगा कि यहां पे हम लिखेंगे quarter 1 पे value assign करना पड़ेगा quarter 1 equal to range a2 dot value अफिर यहां quarter 2 equal to range यहां पे हमने डाल दिया b2 b2 dot value okay अब यहां पे हम calculation करना है यहां पे range में g equal to 2 हमने बला कि लेटेस्ट माइनर में quarter 2 minus quarter 1 divide by quarter 1 okay लेकिर इसमे बोर्ड मास्क पर दालना पड़ेगा यहां पे हमने में message out करना है तो range हमने बोला c2 dot value equal to अब इसको हम click करते है तो आप देखेंगे इसका result यहां पे आ गया but in decimal में मुझे इसके percentage में चाहिए तो दो तरीका है एक दो जिसे कि हमने g यहां दाला तो मैं इसमे एक format का पास पर दाल दताओ कि format g और इसमें हमने दाल दिया 0,0% अब मैं इसको play करूँगा तो आप देखेंगे कि यहां पे आपका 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 पॉस्चन है पॉस्चन है आता है कि यह तो चलो एक सेल था इसले कर देखेंगे लेकिन मान दीजी कि मेरे पास इस तरह से और बहुत सारे है अब क्या रहें अब यहां पे धहां में मैं यूज करने जा रहा हूा हूं लूप तो लूप का एक उज़ोगा है कि लूप का इस्त्माल कैसे होता है इसके बारे में buna आपके साओ लूप कैसे इस्त्माल होगा तो जिस क्योंकि अगर यहां पर ऐसा हुआ तो से भी A2, B2 ले रहा है ऐसे माज से मैं उसे A3, A4, A5 सब का लेना होगा तो अब मैं यहां लूप इस्तिमाल करता हूँ तो लूप का यूज क्यों होता है? रिपीट करने के लिए होता है हमें लिखा 4, I, 2 से चले, 2 से चले, नहां तक 11 तक तो 2 यहां पर है, हमने 1 से लिखिया क्योंकि 1 में रहा है 2 से लेके 11 तक चले, यहां पर मैंने 11 डाल लिया और फिर मैंने इसको next I कर लिए अब यह क्या करेगा? कि जो code है इसको 10 बार run करेगा अब यह run कित्मा बार हुआ है, इसकी counting I पर होगी अगर मैं इसको step info से आपको समझाओ, यहां आप देख सकते हैं मैं debug पर जाता हूँ, step info effort इसका shortcut होता है तो आप देख रहे हैं कि इसने यहां पर किया, अभी I जो है आई भी एक विरेबर है, यहां पर embed टी है, खाली कुछ नहीं है जैसे मैं step info करूंगा तो I equal to 1 हो जाएगा 2 हो जाएगा, sorry, 2 से start is 2 हो गया बाकी सारे procedure को run करेगा वन बाई वन अब वापस आप देखेंगे, I यहां पर एक increase हो गया, 3 हो गया कि वापस इसको run करो, फिर वापस I अपनी value increase करता है अब यहां पर I चेक करेगा, 3 क्या less than 11 है तो फिर वापस लूप को भेज़ेगा और लूप वापस देखेंगे, I pick 4 हो गया अब यहां पर question आता है कि अब मैं यहां पर 10 टाइम चला रहा हूं और फिर पी result जो है, आप देखेंगे, सिर्फ single को ही दे रहा है क्यों? क्योंकि हमने input जो लिया है, वो fix A2 से B2 से लिया है और C2 पर हमने output दिया है तो इसको अगर मैं dynamic कर दो, तो 2 को increase में डाल दूँ कि आई increase हो रहा है, 1, 2, 3 हो रहा है इस तरह से A2 हो, तो यहां इसके दो तरीके है, एक तरीका है जो हम लोग इसमें C++ में यूज करते थे कि R, हम यहां पर एक definition कर देते है, variable R equal to R plus 1 और यहां हम 2 को delete करते हैं और इसके साथ constant कर देते हैं R को और यहां भी sin, C2 के ज़राद पर R कर देते हैं यह चल सकता है, लेकिन problem क्या है यहां पर, कि जब मेरे पास already i है और i यहीं काम करता है, जो R काम करें R जल चलेगा, तो R पहले blank होगा, blank plus 1 equal to 1 तो यहां पर A के साथ, A1 हो जाएगा, B1 हो जाएगा, और C1 हो जाएगा फिर दुबारा चलेगा, तो R already 1 होगा, तो 1 plus 1 equal to 2 हो जाएगा तो यहां पर A हम ना करके दूसरा तरीका जो mostly use करते हैं कि इस i, जो हमारा 4 का i है, C को ले लेते हैं क्योंकि यह भी एक variable है और इसका भी वह ही use है अब मैं अब इसको stop करूँ और सुरू से यहां पर आके play करता हूँ मैं तो आप देखेंगे कि पूरा data हमारे पास percentage में आगे अब यहां पर हमने variables लिए इसलिए variables लिए क्योंकि यहां calculation करने में हमें बड़ी असानी हुई करने में बहुत असानी होई इसलिए अब चलिए अगली calculation करते हैं अगली calculation मारी से मुझे interest निकालना है दूसरी sheet पर चलते हैं हमारे पास principle है हमारे पास rate है हमारे पास time तो मैं यहां पर कुछ छोटा सा data बना देता हूँ तो मैं यहां select करता हूँ और percentage में convert कर देता हूँ और time में यहां पर यहां पर इंट्रेस्ट के लिए यहां पर हमारे पास already function होता है अब mathematical calculation का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो क्या होगा कैसे करेंगे पहले इसका function यह matter बनाते हैं यहां पर हम देते हैं कि दिम पी एजे हम देते हैं long यहां पर आर रेट एजे डबल होगा क्योंकि decimal हमेशा double होता है यहां पे हमने G को double लिया था क्यों लिया था क्योंकि जी मेरे से calculation होगी और percentage हमेशा decimal में होता है और यह से Tzk हमोंकि मैं रेजेजर क्योंकि 32,000 से ज्यादा साल तो होगा नहीं कि यहां पर यहां पर बाइट भी ले सकते हैं कि साल माइनस में होगा नहीं और डेश्मल में होगा यह नहीं तो बाइट ले ले लिजिए यहां पर हम 4 लगाएंगे कि 4 i equal to चले 2 से लेके 14 तर अब यहां मैनुबल ले रहे हैं हम आगे इसको automate करना भी सिखाएंगे लोग में है तो 14 तक चले और यहां हमने नेक्स्ट आई कर दिया यहां हम क्या कर रहे हैं कि range यहां प्रिंस्पल इक्वल टू रेंज और रेंज में हम रेंगे रेंज ब्यक्त तर गाहれ है कि A के साथ हमने इसको नेक्वाक रड़म刌 में आई को और डॉट कि पापी करके पेस्ट कर देती हमारा होजाता है और यहां पर एक जगा पर वी यहां झाने यहां C और यहां हम वापस calculate करते हैं अब यहां पर एक और करना पढ़ेगा amount तो यहां आप dim amount as a हम यहां पर double दे देते हैं क्योंकि amount पर decimal में आ सकता है तो हमने यहां पर double देने के बार मैं यहां पर लिखता हूं amount equal to p multiply by 1 plus r divided by 12 power of p multiply by 2a और फिर इन दोनों को एक bracket पर ले लूँगा मैं ताकि calculation असाली से कर सकते हैं और उसके बाद यह था हमें calculate कर लिया result amount पर है तो आपस हम देते हैं range और यह में देते हैं दी के साथ हम i को combine करते हैं dot value equal to amount और फिर मैं इसको यहां से भी run करूँ यहां यहां से developer में जाके माइक्रो से भी इसको run कर सकता हूं यहां पर दिक्कत आगए क्योंकि यहां पर T हमने दिया ही नहीं है यहां पर T देना पड़ेगा गलती होगी थी यहां देखिए यह हमारा interest calculator इस तरह से हम इसकी calculation को यूज करते हैं अब अब बात करते हैं इसमें एर्य की हारी की बात करते हैं दल्म घ् restricted कि यह 1 प्लस आर ग्वाइट वाइड आपका मंतली है तो बारा होगा यह यह ली इंट्रेस्ट है तो आपका 1 अब यहां पर हम बात करते हैं आरे के साथ हम अब जैसे कि मान लिजी कि हमें एक एक रेंज पर हमना भी आवे वेरेबल दिया उस पर हमने एक पर एक ही वेरेबल दिया तो मैं यहां पर अगर बी इक्वल टू अगर मैंने 50 किया तो 50 रहेगा और जैसे बी इक्वल टू में नीचे 60 कर दिया तो मेरा 50 रीप्लेस होके 60 हो जाएगा तो मुझे 50 भी स्टोर करना है और 60 भी स्टोर करना है तो उस केस में हम एरे रेटाइप का इस्तुमाल करते हैं जी हां एरे कैसे डिफाइन किया जाता है तो जैसे कि आप यहां पर दिम पर दिम स्टोर की जाती है तो एक ही बेरेबल पर सें कास के मल्टिपल डेटा स्टोर की जाती है तो मुझे value still करना होगा तो मैं यहां पर o और o के साथ हम bracket में 1 लिखेंगे और equal to कर देंगे 50 फिर o लिखेंगे यहां 2 कर देंगे यहां लिखेंगे 60 फिर o करेंगे और यहां पर लिखेंगे 3 equal to इस तरह से ठीक है अब इसका use क्या होता है चलिए हम बात करते हैं अब जैसे की four example कि मेरे पास एक sales figure बहुत सारा figure कि मेरे पास data है अब मुझी क्या करना है कि मुझी इस में से get less than जो get less than 50 है उसका data लेना है उस पर भी उसके multiply by 60 करना है और मुझी उसका result यहां F column में डालना है ठीक है incentive के नाम से कैसे करेंगे चलिए तो यहां पर subject हम यहां पर रालते हैं पर यहां पर लगाते हैं पर फॉर्मुला कि यहां पर हम डिफाइन करेंगे कि दिम अब यहां पर दिक्कत है कि अगर आपने डिम जैसे कि हमने डिटी और यहां पर दे दिया 1 2 वां टू और हमने मालीजे कि इतना है अब यहां पर दिक्कत क्या होता है कि यहां पर आट्मेट नहीं कर सकते हैं यहां पर लूप लगाया कि 4 आउर इकोल टू चले अब यहां पर हमने टू से लिए में पलस मैनस करना पड़े थो इसके लिए मैँ यहां टू से करता हूँ कि यहां पर चले 58 58 और सबसे पहले हमें लोड करना है डीटी के ऊपर तो हमें उससे पहले कंडीशन देनी है कि भाई जो हमारा रेंज है इसमें गेटर दें 50 होना चाहिए यहां के लिए इस कंडीशन लगाते हैं तो मुझे सिंगल कंडीशन देना है तो सिंपल लिखना है कि इफ इफ यहां पर रेंज हमने यहां पर यह के साथ आई को कमाइन किया dot value is greater than 50 and dt और इसके अंदर हमने i डाल दिया equal to और same value को upload कर देना है कि अब यहां पर चोटी सी problem है कि अब यहां पर ऐसा ना हो इसके लिए मुझे इसको दो लाइनों में लिखना पड़ेगा यहां एक और ग्रेबल देना पड़ेगा कि धिम आर एजे इंटीजर या लॉंग कर देता हूं और फिर मैं यहां पे इस कंडीशन लगाने के बाद मैं इसको दैन करके नीचे तोरूं हुई इस ती नहीं है डीटी और डीटी से रूपर लिखेंगे आर इकवल टू आर प्लस वन क्योंकि में इससे पहले रताया था और यहां पे हम आर देंगे यहां आई रहेगा बड़ यहां आर रहेगा ताकि बीज में कोई गैप में हो जाए बना है गैप हो जाएगा और फिर यहां नेक्स आई गर देंगे तो जितने वी गेटर देन 50 वाले रिजल्ट्स है यहां पे आपके स्टूल हो रहेगा अब उसकी उसमें multiply one by one multiply मुझे यहां डालना है हलाकि दूसा तरीका भी है तेकि मैं यहां array पर रहा रहा हूं इसलिए मैं एजाम पर दे रहा हूं कि for j equal to चले अब यहां दिक्कत हो जाएगी वन से लेकर अचारी थोड़ी देने आपकी यह फिर से रीज्वाइन होगा फिर से रीज्वाइन कली जगत लिए ił हम गासेइं बिष्दा दो आंप गिज्वाइन किज्रेप लिए प्क हाँ byए दोफिए प्रॉब्स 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 सब्सक्राइब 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 यहां पर एरे की जो पूरी की पूरी जो एरे हैं उसका हमें देना पड़ेगा जिसे की एरे क्या होता है अब यहां में देख लीजिए ना कि मुझे अभी एक चीज़ जानी है पर एक चीज़ को समझ लीजिए अगर यहां पर कि मुझे अगर माझ लीजिए कि पांच डेटा स्टूर करना है तो मुझे यहां पर लिखना होगा दिम के कॉमा ए कॉमा बी कॉमा सी कॉमा डी कॉमा ए कॉमा ए कॉमा एफ एजला ठीक है कि मैं यहां पर एकुवल टू टेंटी लिखूंगा भी एकुवल टॉ टार्टी जो भी रिजल्ट वैलू देना है वह हम यहां देंगे कि इतना लंबा करना पढ़ेगा मान लिजे आपको कि एकाज सो करना वाद तब तो दिक्कत हो जाएगी कि क्या है कि उस केस में हम है एरे लेंगे हमने बोला कि यह आपि मान लिजा में बोल दिया अब मुझे यहां पर एक के साथ वन देना कि यहां पर टी के साथ कि डी टी वन इक्वल टू त्वेंटी इटी यहां पर टू और यहां पर थर्टी पर यहां पर हमने डिफाइन किया अर अलग लग किया करने की जोची बड़ी अब यहां पर आग्राप लूप में करना चाहां तो लूप में कर सकते हैं जैसे कि हमने यहां पे लूप में इस तोर करनी थी तो हमने यहां पर बला कि दीट्व 2 से लेकर 100 तक जाए और हमने लूप लगा के वैलू के स्टोर कर दिया नहीं अगर ऐसा नहीं करती है तो मुझे हर अलग अलग डिफाइन करना पड़ता और 57 वैरेबल डिफा अपड़ता है समझे है तो जहां पर हमें एक से जधा वैलू यूज करना हो वहां पर यहां पर मैं लगाता हूं लूप कि 4 जे एक्वल टू चले 1 2 चले यहां पर हमने दिया 57 और फिर हमने 57 नहीं पर यहां पर यहां पर हमने बोला यह जो है हमारा तो यहां पर हमने लिखा कि रेंज डॉट एंड और एक्सलेस आप और एक्सलेस आप में हमने दिया डॉट आपसेट आपसेट में किया हमने वन कॉमा जीरो डॉट वैल्यू इस इक्वल टू हमने बोला डी टी डी टी और डी टी को अधर हमने को डाला और इसको मल्टिप्लाई बाई 60 कर दिया ठीक है अब इसको अगर मैं प्ले करता हूं तो इसमें से सारे 60 वाले को 60 से मल्टिप्लाई करके यहां पर स्टूल कर देगा हुआ है हमाई हमाई है कर दो कि हमारा दो से हैं यहां दो से ना करके मैं एक से कर देता हूं तब होगा पन्स ही किजिए कि इस वह देखाइन करता हुआ अधे यहां पर जीरो क्यों आगे आए है आए है आए है है अगर जीरो कम देखिया था इसलिए अगे अगे आए है यह देना जाहिए था है एक छोटी सी गलती हो गई और यहां भी नेक्स जे लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि आपके पास नीचे जो है फालतू में जीरो आगया क्योंकि हमने एले को यह नहीं बताया कि तुम अपनी चोटी वैलू से बड़ी वैलू के दरफ चलो ठीक है तो अब ऐसा करना चाहते कि आप चाहते हैं लूप उतना अबारी चले यहां पर क्या हुआ कि लूप यहां हंडे टाइम चलता है अब जोड़ी थोड़ी है कि हंडेड वैलू यह स्टोर हो मालीजी के एरे की कैपसिटी हमारी हंडेड वैलू की है लेकिन हमारा इफ जरूरी है तक यहां पर वैलू जो है 58 नहीं किया है 58 में वह वैलू जो केट उतना तो यहां पर बार अजिक लोवर बांड और यहां पर गे अहले करतिया है लोवर बांड से चले अपर आप यूबांड इवांड इसमें हमने डीटी डाल दिया लोगर बाउंड से अपर बाउंड तक चले और हमने इसमें डीटी डाल दिया अब इसको एक बार सब्समें डीटी करता हूं कि अब रहा है उतनी चलाएवाब्स कि कॉमा हुआ मिलते को पर अब गया है लोग आपन बाउन आपके चोटे से बढ़े वेलू की मतलब नहीं होता है कि अपने लेकिन हाँ किसे अपने रेंज लिखा है ना रेंज के बाद एप 65,000 को लिखा हुआ है बेशली मुझे एक के लीचे के लीचे करना था इसलिए यहां क्या है कि मुझे एक के नीचे डालना यहां पर इसके नीचे डालना है फिर इसके नीचे डालना है तो हमने क्या किया हुआ है कि हमने बोला कि नीचे से मतलब कि आप चले जाओ पहले एफ 65,000 पर आ गया अब यहां से हमने बोला है डॉट एंड एक्सलिस अप बतरिक कंट्रोल दबाओ और अप एरो प्रेस करो तो यह चले जाओगे सबसे लास्ट बाले सेल पर फिर ऑफसेट को बुला कि एक कॉमा नीचे आओ और यहां पर वैलू डाल दू और इसी प्रोशीजर को दुवारा जब अपनाएगा एक पैसर जारते जाएगा जब आसे कंट्रोल के साथ जब अप करेगा तो यह उपर आ जाएगा तो देखिए यहां 65 पाया ओफसेट फिर इसको एक कॉमा नीचे कर देगा तो आपसेट में हमने इसको ववन कॉमा जीरो किया हुआ है यह रो होता यह प्रसाइब कर देखिए यह जहां एक्सलिस वाली फाइल पर रन करें जहां 55,000 संफिंग रो ही होता है तो वहां भी वर्क कर जाए अब यहां पिर दस लाग दे दूंगा तो एक्सलिस एक्स पे वर्क करेंगी जहां पर पैसर हजार संफिंग ही रो होता है ठीक है अब यह तो हुआ कि एल बाउंड अपर बाउंड क्या होता है कि आपका जितना एरेड डिफाइन है उस डिफाइन ही अकॉलिग वेलू डाल देता है लेकिन इसमें मुझे एक उत्मारी चले जितना हमारी वेलू स्टोर है जो ब्लैंक है वर्क न करें क्योंकि आप तो आप देख रहे हो कि ब्लांक हो जा रहा है वहां पर कोई बैलू स्टोर नहीं है इसलिए यहां पर इस केसे में हम लूप ही लगाते है लेकिन एच लूप लगाते है यहां लिखेंगे कि for each item in dt for each item in dt और feed हम जो arrange लिया है कर रहे तो वही रहेगा बट यहाँ पे dt के जगा पे item हो जाएगा और यहाँ पे next item हो जाएगा यह क्या करेगा यह उत्मा ही चलेगा जितना item है जितना value stored है आपके loop में इसमें dt में है और मैं इसको run करूँ तो आप देखेंगे कि अब इसमें 0 नहीं आपके अबुक्णों प्रोप्रणे अफरे लिए अपस्टीफ आपके अफरे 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 प्रोप्रणे आपके माल्टिप्लाइवाइवाई-स्टीफ कि आपने कट कर दिये कि आपने जो डाला था जे वेरियेवल वह आई तिंग प्रोग्रामिंग में से कट हो गया हूं कि कट कर दिया उसे मतलब नहीं यहां पी चला है कि यह समझने आ रहा है कि एरे जो है तो फिल्हाल को समझ लीजिए कि हम जो है एरे को लेते एरे लेते हैं जब मुझे मुझे मुल्टिपल वैलू को स्टोर करना करना होता है कि यहँ परец इन एक है कि अलहां आपको पता है कि यह झाली होई है तो दिकत नहीं लेकिंए कुछ ऐसे भी होते हैं लुट है वो जिसमें बेलो ड़ाइन होती है उतने डाल सकते हैं यहां पर क्या है कि 100 फिक्स हो गया है इसमें 100 से ज़्यादा वैलो नई डाल सेकते हैं लेकि आगे चल कि आपका जब डिफाइन नहीं होगा मतलब कि फिक्स होता उठीज होता है इसके बारे में आगे हम डीटेल के साथ पढ़ाएंगे ठीक है बट अभी के लिए आप यह समझें कि हम एरे का यूज़ करते हैं मुलिटिबल वैल्यू को स्टूर करने के कि किसी को डाउट है इसको आपने समझा यह जो है हाँ यह समझ रही है कि इसको यूज़ कैसे करना है क्या करता है कि बैकें के अंदर में आपका इस तरह से टेबल बना जेता है पहले arrow में क्या और इसे कि हमनने भोलागा है destructive कि पहले ही इसे कैंपर दूसरे क्लम में गया और यहां पर इस तरह से वह वन टेपल कर देता है तो इसका यूज तब होता है जब हमें कई सारे वैलू जलेना होता है आगे ज़रके जैसे मालें लिस्ट बॉक्स पे या कॉंबो बॉक्स पे या फिर आपको एक डेटा में से कोई पर्टिकुलर कंडीशनल के देन 50 बारे सारे वैलू आ जाए या फिर आप दुब्लिकेट व सारे प्राइक बिकिए चेक करें लिए को अधिर है तो आब को ब्रेकिल स्थाइन करना बता रहे है और यूज करना बतारा है इसका एक बात था कि अभी आप condition दिये कि जो greater than 50 है less than 50 है उसके साथ 60 वो इंडू करके हमने पहले क्या किया हमने एक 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 डिफाइन किया 100 100 रो की करेगा 100 वैल्व एसेट करेगा ठीक है ठीक है उसके बाद हमने फिर बोला कि भाई मुझे इस में से 58 तक चलेगा और 58 में से भी उसी वैल्व को करेगा जो greater than 50 होगा तो अभी यह क्या करेगा इस क्या करेगा कि जितने भी greater than 50 है उसको एरे में होल्ड कर देगा क्या हमने मुझे होल्ड करना है क्योंकि फिर वह आपस आपको मुल्टिप्लाइब करें कि रिजल्ट आउट करना है मुझे तो इसने 58 में से 27 वैल्व निकाला और 27 वैल्व को सब्सक्राइब करें कि यह अभी हम जो लूप लगते हैं और फॉर से लेके नेक्स्ट फॉर और नेक्स्ट के विच में अभी इसमें दो चीज़ दिखने में आ रहे हैं एक तो हम आयका लूप लगा रहे फॉर आई इस उकल तो वन तो हम रेंज दे रहे हैं आई तो 58 और दूसरा लूप जो हम लगा रहे है वो अईरे का लगा रहे है जो वो होड करता है तो इसका सिक्वेंस के से रहने का बात समझेए देखिए यहां पी हमने पहला लूप लगाया उसे 58 फोल से लेके next तो फोर नेक्स यहां पर हमने इसकी जो कर स्टार्टिंग है और यहां पर आप देखी रहे हैं कि फोर्ट के ही है तीसरा पता नहीं कि डीटी के ऊपर कितने वालूप चलेगा और जो टूप है और आगे बीडिसक्स करेंगे लेकिन जाएं जाएं कि जब आप यह पता नहीं कि यहां तो हम चलाना है तो उस केस में हम और इच करेंगे इसके बारे में आगे हम दिसका से तो आप एक चीज मुझे समझ में नहीं आया कि वह जरूरी है कि क्या है वहाँ पे दो तरीके का लुप था एक लुप सॉरी डेटा टाइप था एक वेरेबल पॉब्लिक और स्टाटिस्टेक रोल पे आप एक बोलेंगे कि वह चीज क्या है को देखा अब यहाँ था आंए वस सोब्सक्त करम्स पॉब्लिक पर रहाए अनुक मतभी स्टली बारेंगे में हम आफाव में आपको आइट भी ऐता है। अब यहां पर हमने एरे को पढ़ लिया अगला जो आता है वाता है अब इसके लिए मैं एक और मुनूज लेता हूं ग्लोबल वेरेबल क्या करता है जैसे कि अगर मैंने हाँ पर सब्जेक माली जै कि हमने एक मैंक्रो बनाया यहां पर लिखा यहां पर वैकल दिया कि इसे पर हमने राजिया 30 अगर यहां पर MSG box के अनदर एक और मैं अपर बढाता हुँ दूसरा आरा अनरश्कुर वन कर दिया अब मैं चाहता हुँ कि मुझे यहां पर MSG box इसमें वापस मैंने प्लिक कर दिया अब यहां इसको रण करूंगा तो यहां पर देखेंगे कि ब्लैंक इसको रंड करने के बाद रंड करूं इसको मैं तो भी आप देखें कि बिलेंगग अब यहां भी दहां एक तो आपको अब पादिके करते हैं तो उसकी जो उम्र है इस एंट सब तक ही होती है जैसे एंट से खतम हुआ इस पर जो भी कालकुवेशन स्टोर हुआ वह सारे के सारे ड्लीट हो जाती है तो इसलिए मैंने बुला कि विरेबल का यूज होता है टेंपररी डेटा सेविंग लोगेशन मज़ गया है लेकिन मेरी जरूरत है कि मैं चाहता हूं कि मैं एक विरेबल को कई सारे माइक्रो में यूज कर सका हूँ समझें तो हमने क्रियेट करने पर एक ग्लोबल विरेबल के लिए सबसे पहले उपर जाए और यहां आप डालें कि जिम पी एस ज़फ लॉग के अब यहांपे पी एक्वल तो 30 कर दिया और मालएजी कि मैं यहां पे और करता हूँ कि पी एक्वल तो हमने हां पे पी के सार्फ लोबल दो फिप्टी ए ऐट और फ्रिशा माइक्रो लिया और तीसा मायक्रो में हमने यहां पे एक variable में हमने बोला कि P equal to P को multiply कर दिया 2 से और चौथा micro हम यहां लेते हैं और उसमें हम P को store करते हैं यहां पर MSG box P करते हैं तो अब यहां पर अगर मैं direct RR3 को run करूगा कर दिया है कियों कि मुझे इस पे store करें सबसे पहले पहले मैं करना होगा फिर मुझे दूसरा मैं करना होगा तो मुझे तीसरा मैं करना होगा फिर आप यहां देखेंगे P आपकर दिख रहा है 176 गया तो इस तरह से आप Global इस्ते माल कर सकते हैं तो इस्तिमाल करेंगे और गलोबल गलेबल को अमेशा इसी तरह सी उच करते हैं किसी को डाउट हलो अधर स्वाथ बुल रहा हूं अधर यह जो ग्लोबल अपने बता है डीफी एज लॉंग तो यह जो चारो माइको जो हमने पना है तो इसको एक साथ हम रन ने कर सकते हैं नहीं एक साथ रन कर सकते हैं तो उसके लिए फिर आपको एक पांचमा बनाना परेंगा ठीक है पांचमा वेरेबल में आपको उस सारे माइक्रो को पॉल करना होगा और शिक्वेंस लिए लेना पड़ेगा नहीं होगा तो पी करेंगा नहीं होगा तो पी स्टोर ही नहीं होगा को इस अब शे ऐसा सब्सक्रां को करने कारी यूग किन्सरीच कोर्डाय में होगा है तो इसके के खांक Só आपको होगा अद Lag ृस को क्या साथ भाय्म होगा बिकले ठीक है कि मतलब हम इस वाइज एग्जेम्पन लिए देख रहे हैं जैसे कि आगे चलके जब यूजर फ़र्म आप करेंगे रैट तो आपने यूजर फ़र्म जैसे कि आप लोग जब इंटरनेट पर फ़र्म बढ़ते हैं अगरे बात करें तो कहने के मतलब की टेंप्र ली वह सेट कहां होता है जब सब्सक्राइब करोंगे तब ही वह उसको डेटा इसमें भेजता है अगर मालिजी का आप वार्म बर दिये प्रियूंग करके तो फिर दुबारा आपको चीज तो मिलेगी ने किलती है सब इंटरनेट पर फ़र्म बढ़ते हैं गूगल का फ़र्म ले लिजे तो आप प्रियू पर क्लिक कर तक आपका शेसन होता है तब तक आपको आपको जो भी ड़ी ड़ी वह दिख जाता है चाहे आपको नेक्स ने इसे मान ने कि यह हम यूटूब पर विडियो अप्लोड करते हैं करते हैं पर तो दिक जाता है तो यह शीज के जिलिए होता जो आगे सुक्री जिवां पर ऊपर जा वह इंट से आपको भी या नेक्स करेगा तबंश सकाहें तब तक वो सारी इंफोमेशन हमें कहीं स्टोर करने होगी तो वहां पर ग्लोबल इस्तमाल होगा चरिक करें तो पुरी पुरी गोलोबल वेरेबल को आपस जासे टेक्सबॉक्स को ऑपस करने गाओ तो इसका मलूंध मृण्स करते हैं तो इसका मलत इसे मल्लो हम ने मृटिपल मैक्रों बनाए है उसमें तो जब आमने पराम्नेक्स फ्रकीं किया तो पहला हमारा मैकर हुआ है खानी है तो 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 टेंपरांनी फेलों के लिए उसकर हो रहते हैं जब तो आपके डेटा शेब है जैसे आपका देटा फ्लोग क्लीन हो गया फिर से दूबांड़ केंगा तो ग्लोबल गया अब ग्लोबल बेस्ट पर आप अब बोड़ कर रहा हूं है अब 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 यह जो आरर थ्री मैक्रो एठीक है उसमें हम अगर उपर से आरर को कॉल करेंगे फिर आरर वन को कॉल करेंगे आरर तुको कॉल करेंगे उसके बाद मैसेज बॉक्स पी रहेगा दिन यहां पर करेंगे तुका है नहीं मैं यह आरर थ्री मैक्रो में मैं उपर से तीन मैक्रो को रन करूंगा लास्ट में करेंगे मेरा कोड होगा मैसेज बॉक्स पी और त्री और फॉर मैक्रो का जरूवत नहीं यहां पर इस बताया कि एक सांब करने का तरीका यह बढ़ना इसमें भी कॉल कर सकते हैं आप जैसे सही बोला कि मैं यहां भी कॉल कर सकता हूं ठीक है जैसे कि आपने यहां पर जैसे मैं यहां पर लेता हूं अगर मैंने यहां पर लिखा कि अगर आज एक रहेंज तो इस रहेंज के उपर हम कर सकते हैं कि सेट आई को अगरे चलंगे मुझे कहीं भी लिखना है तो आइस एवन ने लिखना पड़ेगा सिक आगरे चलंगे पड़ेगा आपने सारे वर्थ होगा इसको बोलते हैं object data types एक question यहां रखेगा कि जब भी आगर object define करते हैं कि range हो गया, workbook हो गया, worksheet हो गया, chart हो गया, pivot हो गया, ऐसे object data types होते हैं उस पे हमेशा set होता है समझें क्यों कि आज उसे मान लीजे आप simple से मैंने से पूछा था कि ऐसा क्यों होता है उसने simple जवाब दिया था कि आप कोई समान खरीज सकते हो लेकिन क्या कोई plot जमीन खरीज सकते हो जमीन खरीदार ही जाता है अगर आप जमीन के बात करें अगर लैंग्विज में देखे जो तो जमीन transfer होती है उसका मादिकाना हग बदलता है जमीन हमान जहां है वही पर आता है तुकि वह एक object है एक land है वह changeable नहीं है उसी तरह से जमीन है तो जहां है वही पर रहेगा जो नाम वही रहेगा बस उसका transfer हो जाएगा इसका उसकी नेम हम define कर देते हैं हम एक short name define कर देते हैं इसने हमेशा set यूज़ करता है वैसे set लगता है यूज़र समझ जाता है कि हमें range A1 को R नाम दे देना है इस इस माइक्रोड के लिए से मुझी तरह से अगर मैंने बोला कि dim w as a work book और हमने आपर कर दिया set w equal to active work book तरह से dim s as a work sheet work sheet work sheet or set s equal to अब यहां मैं देता हूं seats और seat में माल इसने बोल भी और 5 समझे आगे चलता और भी और बहुत सारे objects आपको हम समझाएं तो इसका use क्या है अब आप सोच कहूंगे इसका use क्या है अब जैसे कि मैं एक सोटा सा data seat लेता हूं उस भी बड़ा सा data लेता हूं अब जैसे कि आपने यहां पर देखा कि मैंने क्या किया अब मैं पास एक अलग बुक है बुक टू अब मुझे बुक टू के अंदर माइक्रो बनानी है मैं यहां बुक टू में जाता हूं विरेबल इंसर्ट रहता हूं अब यहां पर मैं देता हूं सब अब करना है तो क्या करना होगा उसके दो तरीके हैं मैं उसको कॉपी करना है पिर पेस्ट करना है उसके मुझे बॉल्ड अपलाई करना है कई साथ अबजेक्ट उसके डिफाइन करने हैं तो यहां पर क्या होगा कि मुझे लिखना पर सबसे दो समक्या करना पड़ेगा मुझे लिखना पड़ेगा वर्क बुक्स और इसमें देना पड़ेगा विक्टू.select और फिर यहां पर हम देंगे वर्क बुक्स और यहां अक्तिवेट होगा फिर शीड्स शीड्स में कुल सा डेटा और सलेक्ट यहां अक्तिवेट फिर हमारा रेंज कि यह वं से इतना है क्यू त्वेंटी फाइव क्यू त्वेंटी फाइव सब्सक्राइब 25 .select और फिर इसको मुझे selection.copy या फिर कुछ करना पड़ेगा copy या फिर मुझे font करना है bold करना है बहुत साइच चार्ट लगाना है बहुत साइक्टिविटी करना है तो हर बार मुझे सारा code लिखना पड़ेगा समझे इस code को लिखने के बजाए मैं यहां पे variable होगा dim r as a range और फिर मैं करूंगा set r equal to work books यहां पे हमेरे दिया book 1 1 2 1 1 1.xlsm .seats seat seat में हमारा हो जाएगा data या c21 जो भी है dot range a 65,000 a1 से लेके a 25,000 अब आगे मुझे करना हुआ dot copy आगे अब मुझे बहुत साल 10, 20, 50, 100 code के बाद वापस मुझे इस पे bold करना है r dot font dot dot color dot equal to really rare समझे तो हर बाद इतना लंबा code लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगा हर बाद इतना लंबा code लिखना पड़ेगा अब हर code पिल से पे copy कर लिए मुझे मालेजिए मुझे इसको select करना है तो मैं यहां पर simple लिखोंगा r dot select लेकिन select करने के लिए direct select करने के मुझे workbook पे जाना हुआ activate करना पड़ेगा फिर seat पे जाना पड़ेगा फिर select करना पड़ेगा यहां पर लिख दी r dot select automatic पाथ लेगा अब्जे यह हमारा होता है object variable object variable में workbook, range, seat सब ले सकते हैं उसके अलावा यहां पे एक और आता है dim object यह आगे चलके सिखाऊंगा और इस पे हम अपना other application create कर सकते हैं जामने कर दिया set o equal to create application create object उता हम आप की देगा create object और इसमें हम दे सकते हैं word dot application ms word को access करेगा powerpoint डालूँगा powerpoint कब लिख लेगा internet डालूँगा dot look डालूँगा access डालूँगा वो सबको create create करेगा तो यह तो आगे की चीज़े हैं तकी बीद बता दिया object भी होता है तुसरा होता है process मतलब कि आप define भी कर से process जैसे कि माल लिजिए कि मुझे एक seat insert करना है तकी seat insert करने के साहसार मुझे उसकी name भी change करना है मुझे उसकी position भी set करनी है मुझे उसकी background color भी change करनी है मुझे उसको hide भी करना है तो आप यहां पर गर जैसे कि set मैंने गोल दिया के equal to seats dot add और फिर हम यहां पर लिखते है कि which k dot name equal to data name equal to data dot यहां पर हमने move dot dot add dot color equal to vv rate last minute and width ऐसे आपको courses डी define गाजिकते है clear है तो यह अभी एक बार और बंद होके होगा एक बार वापस रीज्वें करीजिएगा हलो सर यह सरी यह जो आप width के साथ की है ना, यह actually काम क्या करते हैं हम लुग कर्ण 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 झाल झाल हलो है हलो है हलो है असर पूछ रहते हैं कि कौन सा कंडिशन पर हम लोग विट एंड विट कब यूज़ करते हैं कि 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 रिकॉर्डिंग के पर्मिशन दे दी चैनल बद्याइब कि क्या होता है कि जब मुझे मुझे एक ही अब्जेक्ट पर कई सारे काम करने हैं तो वहां बिद कमांगा राते हैं ताकि हमें बार बार अब्जेक्ट देने की जरुआ जैसे कि माल इसे मुझे रेंज एवन के उपर माल इसे रेंज बीवन के उपर एवन के मुझे फॉंट अप्लाई करना है तो मुझे यहां लिखूंगा रेंज एवन से लेके एट्वेंटेन डॉट फॉंट अब मुझे इसी लोकेशन पर मुझे यहां पर इसकी फॉंट भी चेंज करनी है तो यहां पर फॉंट डॉट नेम इक्वल टू जो नेम में उडाल देना है मुझे यहीं पर इसका साइज भी चेंज करना है तो मुझे यहां पर डॉट साइज डॉट साइज इसको अंडर ना है तो मुझे यहां पर लिखना पर डॉट अंडर लाइं इक्वल टू तो आप देख रहे हैं कि मुझे यह अब्जेक्ट बार बार अप्लाई करना पड़ा है अब तो चली चोटा अब्जेक्टर के हो सकता है अभी जो इससे पहले हमने आपको एक्जाम को दिया कि बड़ा भी हो सकता है यह बहुत जड़ा टाइप करना पड़ेगा यहां पर बिथ कमांड यूज करें बिथ और फिर आप फॉन्ट को या फॉन्ट दे दे उसके यहां पर देखें प्लेज में उट कर लीजे शोडारा पीछ और फिर यहां पर आपने कर दिया और अब्जेक्ट को आप अब्जेक्ट भी दे सकते हैं और किसी पॉर्सिस को भी डिफाइन दे सकते हैं इसमें नहीं सर ओके तो क्लास आगे करनी है कि यहां पर एक सेक्शन होता है और इससे करना है तो नहीं करना है नहीं सर अब अगली एजामपल इसमें करते हैं अब हम बात करते हैं कंडीशन्स की अब बात करते हैं कंडीशन्स की तो हम यहां पर इस कंडीशन्स के बारे में जाने गया कि यहां पर देखिए कि हमारे पास यहां पर सेल्स है और मुझे करना है कि जो ग्रेटर दान 50 है उस पर यहां पर मुझे 100 यहां पर हम देंगे फंक्शन सब हरा और यहां पर हम देंगे लुप कि 4 इसको हम डाइनिमिक कैसे करें तो यहां पर आप इसके कई साथ तरीक है तो आप यहां पर लगता है को ब्लैंक नहीं है तो आप यहां सकते हैं अप्लिकेशन डॉट काउंट ए अब वरक्शीट फंक्शन और यहां पर देंगे रेंज यह से लेके ठीट तक इसकते हैं तो काउंट ए एकसल का फंक्शन है काउंट ए क्या करता है बताता है कि आपके एकसल में कितने टोटल सेल में डेटा फिल के आगा है लेकि इससे प्रॉलम होगी अगर ब्लैंक हुआ तो प्रॉलम हो सकती है तो उस केज में सबसे अच्छा हुपाई है जो में सबसे जब मैं यूज करता हूं वो दिखूंगा कि रेंज सबसे अच्छा है जो हम यूज करता है अब मुझे यहां पर देना है कि कंडिशन कि भी गेटर दें 50 है नहीं है तो मुझे सिंगल कंडिशन हो सिंगल रिजल्ट है तो सिंपल सा हमाई यूज करूंगा कि इफ रेंज क्रश् now i can combine cocktail का लिए . बाल्यू इस ग्रेंटर दिशिन दां फिविट्टि दैन रिंग यह साथ 1 गाई को कमाई ओ अर यहां पर डॉट यहां पर रस जालड वैल्यू दो हौकी का वाई है quizz今 नहीं है तो यहां क्या है कि मेरे पास सिंगल वान और सिंगल डिजर्ट और सिंगल कंडिशन्स है तो मैं इसको एक लाइन में दिदूंगा मुझे एंड इफ करने का जंजट नहीं यहां इसको रॉन कीजिए और देखिए यह नीचे तक आपके पास आगए लेकिन अपने में पास सिंगल इसल्ट लेकिन डबल कंडिशन्स हुए उसे मुझे क्या करना है कि थाउजिंट भी देना है और साथ में उस सेंज को कलर भी करना है कि रभीक सुआज ही फून को करना है अभी जी अजी हाँ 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 उसके एक क्लास बच्ची पाकी है हाँ ठीक सुने ना मैं भी क्लास ले रहा हूं यह भी है कि ने क्लास कर खुल कर आपको यह अभी रभी कुस्वाजी आया हुए थे लगाउट रहा है और यहां पर यहां पर मुझे क्या करना है कि कलर भी करना है तो उस केस में हम यहां क्या करेंगे यहां पर हम फिर उसको तोरेंगे नीचे लाएंगे और फिर यहां पर लिखेंगे कि रेंज एक केसा आई आ जाए और यहां पर दोट वैलू नहीं होगा डॉट इंटेडियर डॉट कलर इक्वल टू फिर यहां पर आपको एंड इफ लगाना पड़ेगा तो अब मैं इसको रण करूंगा तो आप देखेंगे यहां पर की कलर भी कर देया तो फिर आपको यहां पर पहले लगना पड़ेगा इसको बोलते है इफ एल्स और फिर यहां पर आप अपना रिजल लादेगा अब मेंसीकली इसका यही में में साइटेक्स होता है इस एक्स्प्रेशन मतलब की कंडिशन्स दैं डिजल इस फॉस पार्ट यह आपका इनीशा पर्ट हो गया यह आपका फॉस्पार्ट हो गया आप पॉड़ावट इस नम्रों को इसमें अगला इसदाफ़ देते हैं कि अगर मुझे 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 इसमें जो गेटर दैं हैं फिप्टी टू एट्टी है उनको मुझे एट हंडड़ देना है से फॉल ने को कि मल्टिपल कंडिशन लेकिन सिंगल रिजल है तो यहां हम लूप से भी रखते हैं यहां पर इसको एक बर मैं इसको रायता हूं कुछ रायता हूं कुछ यहां पर इसको रायता हूं तो 1000 आना चाहिए अब यहां पर एंड इफ करना ज़ोरी नहीं है आप डायरे एक ही लाइन में इसको लिख सकते हैं कि यहां पर हमने मल्टिपल कंडिशन लगा है तो दो कंडिशन को आप इस तरह से एंड देके लगा सकते हैं कि रिजल्ट हमारा सिंगल है तो एंड देके नीचे तोड़के एंड इफ देने की जरुरत नहीं है लेकि अगर में पास कंडिशन मुझे कलर भी करना है तो उस केज में फिर आपको नीचे तोड़ना होगा और फिर इसमें आपको एंड देना पड़ेगा लेकि यह तो दो कंडिशन है लेकि मेरे पास कई सारे कंडिशन हों तो थिर्ट इनननने है यहांपे सब्जेक्ट है मैं आपर सब्जेक्ट ही देता है और यहां पर हमें डेता हूँ खी नीचे तक द्रेक करकर देता हूं अधी तो बैलू दाल दिया और यहां पे इसको हम दे देते जाए अब मुझे यहां पर पास और फेल देना है इसमें कंडीशन क्या है कि जितने भी सब्जेक्ट है सब में 30 से ज़्यादा होना चाहिए करते हैं अलग प्रोग्राम बनाते हैं सब्जेक्ट अब यहां पर देते हैं कंडिशन लुपका के फोर यहां ब्रेवल भी दे सकते हैं सब्जेक्ट वान कॉमा सब्जेक्ट टू कॉमा सब्जेक्ट थ्री कॉमा सब्जेक्ट फोर अब यह आरे देना चाहिए तो आरे भी दे सकते हैं सब्जेक्ट अब यहां पर मुझे सब्जेक्ट अब यहां कि s1.range यह लूप मिलाना प्रेगा मार्किजीगा लूप मिलाना नहीं नहीं 4 i इकल बिचले 2 एट थार को और नेक्स्ट यहां देंगें सब्जेक्ट देंगें लूप में तेंगे यहां केंट कर लीजये प्लीज करते हैं पेस्ट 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 यहां पर हमारा थ्री हो जाएगा यहां पर हमारा 4 हो जाएगा और B के जगा पर यहां हमारा C हो जाएगा, यहां हमारा D हो जाएगा, यहां हमारा E हो जाएगा यहां चंडिशन होगा, कि if S1, S1 is greater than equal to 30 S2 is greater than equal to 30 S3 is greater than equal to 30 S4 is greater than equal to 30 F R dot value equal to else dot value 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 लेकिन मुझे यहां पर यह भी देना है कि कौन-कौन सब्जेक्ट में फेल हुआ है या किसी एक सब्जेक्ट का नाम देना है तो मतलब कि मैं यहां पर नेस्टेड लूप भी लगा सकता हूं इसको कॉपी करता हूं सबको सेम ही रखता हूं और यहां पर मैं पोर तो लगेगा लगेगा यह सब लगेगा बस बाकी चीज़ देना हुआ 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 कि मैं यहां पर इस तरह के यह दे रहा हूं मने कि आगे बढ़ा दे रहा हूं कि आगे यहां अगर एल्स आया इसका मतलब है कि इसने चौते सब्जेक्ट में फेल हुआ है यहां पर जितने इफ है उतने हमको एल्स भी करना पर देगा तो एक आम करता हूं मैं यहां पर एल्स और यहां पर लिक्ता हूं यहां पर एल्स और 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 यहां पर एल्स यहां पर एस्टू हो लगा है अब जिक्टू तो यह देखिए यह पहला इफ है पहले इफ के अंदर में पूरा पार्ड है अगरे गेट अगरे क्या टूप नु हुआ तो दूसरे इफ करेंगा है नहीं तो सीधे यहां से आहां से बार आजा ऐसी आपका तीसरा इफ चोथि को नहीं इलिए तो बाहर आ जाए गाए चोथा इफ अगर देगा पास सब्सक्राइब इस तरह से हम ने स्टेरिफ मतलब एक एक नाम के दो मैंकों नहीं हो सकते एक इस में अलोंगर इए इस तरह से रखेंगे इसको बोलते में स्टेरिफ क्लियर है मेरा क्वेस्चन है यह सब्सक्राइब कर दीशन के लिए हम लोग सेलेक्शन पर भी तो इस कंडिशन लगा सकते हैं कि मेरे को अलग-अलग string value के उपर cell को select करना है तो उसमें ऐसे if condition लगा सकते हैं इसमें चलेगा कि इसमें सर्फ value के उपर चलेगा देखिए value के उपर यहां dot select करते हैं तो क्या dot select होगा अंदर select करने से को रिजल्ट लिखना अच्छित कंपेर किसके साथ करेगा जैसे sir मैं बोड़ रही हूं कि if a1 dot value equals to invited comma में दे रही हूं order id और suborder id दोनों में से कोई भी condition match हो तो वो उस cell को select करे अब कर रही है तो सर्फ वो और सेलेक्शन के जगर डिबग आ रहा था तो आप एक बार खाली एक दो और के बीच में दिखा देंगी ओचीज तो फिर में घर में उसको प्रैक्टिस कर पाऊंगा पूरा ठीक है मैं दिखा दोगा अभी जो सीख रहे उसको सीखिए मैं लें पूट जाएगा थीक है जाए तो बूल जाओंगा कि मैं क्या प्रहान आता हो आगे क्या प्रहान दोगा अगला यहां पर कुश्चन आता है जिसे भी मैं तो पहले एक बताया था इसमें मुझे स्लैप करना है जैसे कि मुझे आप जो है एलसी इफ लगाना है कि 0 to 40 हुआ 41 to 80 हुआ 81 to यहां पर हमने वोल दिया इस पर मुझे वैलो देनी है 500 600 70 और इस तरह 700 और वहां वहां इसके लिए हम यहां पर एलसीट की बाद करते हैं सब यहां मैं यूज करूंगा 4 i इसको इसको आपनी भी कर सकते हैं या फिर अपनी डिजल दे दीजिए उसे 10 तर चाहिए फिर next यहां पर मुझे condition देना है कि if range a के साथ आपने यहां पर i को कमाई किया dot value is less than equal to 40 यहां पर यहां पर अगने जीए तर आप के साथ आप को कॉपी करता हुआ है यहां पर होगा कि यहां पर जाता है 60 अगर ऐसा हुआ तो यहां वैलू के जगए 500 जबाते मुझे 600 देना और इसी तरह से आगे सारे चीज़ को कम्बाइन अफ करते से लिए अगरे 700 होगा अगरे 80 से छोटा हुआ और यह हमारा 100 से छोटा हुआ तो कि इसको पापी करता हुआ हुआ नीचे पेस करता हुआ अगर एक greater than 100 रुआ है तो 1000 आस्ट में आप हैं लिए तो बिल्कुल इसका opposite है कि यह दूसरा इस तब चलाएगा जब पहला इस हमारा false है लेकि आगर बहुत ज़्यादा complicated है और काफी जाबे conditions देने हैं तो उस case में हमारे पास एक और तरीका होता है select case का जी हाँ अब यहाँ पर लिखेंगे select case इसके साथ तो हमने बोला कि range object डाल दीजिए कि range एक के साथ एक अलग है मताला हम रुट लेंगे अब मैं बोलता हूँ कि case अगर ए less than equal to 40 हुआ तो आप अपना result डाल देजिए अब इस लगाने की जरुवत नहीं है case अगर less than equal to 60 है तो यहाँ पे 6,000 case less than equal to हमारा 80 है यहाँ पे case is less than equal to 100 यहाँ पे 700 यहाँ पे ठीक है और लास्ट में and select and command लगा सकते हैं कुछ बोलना चाहाँ आप लोगा हूँ हाँ सर यह case क्यों लिखना जरूरी है अगर हम select range लिखा तो क्या होगा यह पे लिखने का style है लिखने का style है जैसे यहां पर 0-20 कर सकते हैं, इस तरह से, फिर 2 लगाने के दिआ के जिसे की आपको कई साले लिएखने से तरह से, इस तरह से इस के लिए ऌए आप यहां पर और दिए सकते हैं, आप लिएatar से इस तरह से लिख सकते हैं यह हमारा स्लैक्ट है कंडिशन स्लेक्ट सिलेक्ट जो है यह ऑब्जेक्ट में आगा न कि इफ कंडिशन है यह कंडिशन नहीं है आपके बास पॉलिकेटेड और बहुत ज्यादा हो तो यहां पी आपको के सिलेक्ट लगाने से फायदा होता है आपको बहुत सारे इस लगाने के ज़रूत नहीं पड़ती है कि ओके सब ओके सब्सक्राइब आगया कि अधिसमें आप लोगो कि मेरी आप से आज आप जो है काफी ज़्यादा पढ़ लिए इसकी प्रैक्टिस आप लोग कीजिए को कि आगला टॉपिक है अब प्रैक्टिश में दो एक बार इसको प्रैक्टिश को लीजिए फिर हम अग्ली क्लास में हमज्ब के सब बात करें और किए अगली क्लास में हम आपकी जो टॉपिक है और वर्हत्ति के पॉमवे तें वह मैस्पॉम्चिन गया है ard नेक्सड देखेंगे है यह सब चीजे आपको अगली क्लास में हम आपको समझा देंगे अधिक्षिप कर लीजे अब लिए सब एक वर्गुक है तो उसमें शीटें हैं 30 तो मुझे पुरे मंद की डालने उसमें तो तो मुझे दिक्कत आ रहे सथ तो उसमें वहंती डेट कहा डाल रही हैं अब को शीट नेम पर मतलब जैसे शीट वन है तो डेट लेले सीट टू है तो दो और शीट थी अट अट इसके लिए इसके लिए है अलो जी क्या लिए कोडिए को इसके लिए इसके लिए हैं तो यहां तो आप यहां पर लूप लगाएंगे इस फोट इस बीए शीट इंसर्टेट है कि न्या शीट इंसर्ट भी करना है सर नहीं शीट इंसर्टेट है और लेड़ी तो तीशीट है तो उसमें देट डान ने तो पुरी मत की इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको यहां पर वन टू और आउट करना पड़ेगा ठीक है ठीक है ठीक है यहां यहां पर दिखेंगे यह जीट सेट्स नेम आपके पास एक ब्रेवल यहां पर डीटी दिम डीटी अजेटी अजेट एक डेट स्टार्टिंग कर दीट है वह स्टार्टिंग कर देट यहां का इंटी करते हैं इस चीक है एक जैन या एक अप्रेव इस तरह से है आज यहां पर डालेंगे इस प्रणम यहां पर है कि किष्ञास में श्रीक में अप्रस और स्टार्ट पर यहां पर ड्रीटी अफंड जएप कर एक सुर्णी असथर यहां पर ड्रीटी plus i-1 comma ddd dd slash nmn slash yy या पी कुछ और भी आन सकते है सरफ dt plus 1 minus 1 कि है sorry dt plus i minus 1 क्यों कि है क्यों कि लास्ट का एक sheet में नहीं लेना है ना नहीं आज यहां पता है मैंने minus 1 को गिया कि यड को minus करने के लिए यड को minus करने के लिए नहीं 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 इसे डेट आमल क्या है एक शुनिए डेट एक अप्रेल है ना आप जूड़ेगा ना क्या हो जाएगा ऐखके 2 अप्रेल से लेके पहले चलाएगा तो आमने माइनस वर जब माइनस और ना करेंगे कम जब यहां पर क्या होगा एक आपल नहीं यहां पर 508 स्मोर्च होगा सब्सक्राइब तो हर देट में एक ही गड़ते चला जाएगा तो आपका एक से तीज तक आएगा करके देखना हो परफेसर मैं हम्रेट पर्शन प्रूफ रीड़ है इसमें गलत होने सीट्स आपर सीट्स ने होगा माफ कीजिएगा यहां में एक एरर आ था है थीट्स में ने निए भी गलत है में बोडियो के देखों कि तो समझ में आगा कैसे वॉप कर रहे हैं कि सभी एर्ट तायकर लेक्वा कुछ शीट्लै अब हमें इसाब से मिरे सीट्ट नहीं करेंगा यहांपर चर्काष चरेपाष आउपाषि जरेर्ट्स अजबम तोछ तॉओ सिंपरны प्रशिवर्च इंचार पॉट आइग और से वहां एक कॉछच के पारी प्रशिवर्च शुलेगा इसलेकश धी प्लस आइ मैनस वन फोटा आहिंग नोगे दिती प्लस आइ मैनस वोन प्रस पर आएप्या वंहें हुआ है तो एक अप्रेल में एक जूरेगा तो दो अप्रेल हो जाएगा ना अब दो आप्रेल शे अप्रेल हो जाएगा अच्छा नाम अल्लेडी है पहले से मैं कमाई नाम नहीं करता है कि अजया दो अप्रेल से अच्छे अच्छा नाम ठीक आप्रेल शेलिया नाम थे विए मैंने यहां पर माइना कि जगा पर का लिया वन तू त्री डाला है कि अच्छ नेक्स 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 तभी तो जड़ेगा ना अप्लाइड को क्या होगा डेट डिफाइन होगा आई से अच्छ नेक्स नेक्स डे मेरा प्रॉब्लम तोड़ा देखिए गाई और सरा आप जो मैंच्छ फंक्शन सिखाय थे ना हम किये थे वहां पर स्टेट थाई नहीं तो उसके डिप्लेस में पहले का वैलू ले ले रहे हैं कैसे थे सब्सक्राइब का तो आज शुन हैं पें थ्यान दीजिये ठीके थे शेटेज को के आधि